Hi guys, very good morning to all of you. कैसे हैं आप सब? तो भाई चैप्टर चल रहा है हमारा Hire Purchase, जो कि हमने लास्ट क्लास में किया था स्टार्ट, और लेक्चर नंबर वन हमने कर लिया था। लेक्चर बहुत ही लाइट रखा था हमने, बहुत ज्यादा मुश्किल चीजों को करने की कोशिश नहीं की थी। चैप्टर के बेस को समझा था, क्योंकि ये एक ऐसा चैप्टर है जिसका अगर बेस जब तक क्लियर ना हो, एक्स्ट्रा एफर्ट हमें थोड़ा देना पड़ता है, तब तक आगे की चीजें समझ में नहीं आती। तो हमने बहुत डिटेल में काफी कुछ चीजें नोट की थी जो कि थी तो थियोरेटिकल इन नेचर, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहती हैं। एग्जाम में थियरी का क्वेश्चन भी आ जाता है, ये भी हमने देख लिया था। तो हमने चैप्टर स्टार्ट किया था Hire Purchase. हमने कहा था Hire Purchase एग्रीमेंट <coughs> एक ऐसा एग्रीमेंट है जिसके अंतर्गत the person who wants to buy the goods approaches the seller, और सारा पैसा आपके पास इतनी क्षमता नहीं है कि आप एक बार में दे सकें, इसलिए आप थोड़ा सा पैसा डाउन पेमेंट के तौर पर देते हैं और बाकी का पैसा आप कहते हैं कि भाई मैं धीरे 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 इंस्टॉलमेंट्स में दे दूंगा। मजे की बात यह थी कि जो इंस्टॉलमेंट है उसके अंदर आपको एक एक्स्ट्रा चार्ज भी देना पड़ेगा जिसका नाम है इंटरेस्ट, जिसको finance charge, hire charges technically बोला जाता है। इस ट्रांजैक्शन का दोनों ही पार्टीज को फायदा होता है। जिस पार्टी को सामान खरीदना था उसके लिए फायदा यह होगा कि आपको पोजेशन मिल गई, आप उस चीज को यूज करना स्टार्ट कर सकते हो और पूरा पैसा गया भी नहीं। वहीं दूसरी पार्टी जिसने सेल किया उसको यह फायदा हो गया कि पार्टी का सामान बिक गया, पार्टी का सामान बिक गया, पैसे धीरे धीरे करते करते आ जाएंगे। जिस पार्टी ने ऐसे परचेज किया उसको कहते हैं हायर परचेजर, और जिस पार्टी ने बेचा उसको बोलते हैं हायर वेंडर। कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स थी, हमने सीखा था कैश प्राइस, अगर आप इमीडिएटली पैसा दो तो कितने रुपए की चीज मिलेगी उसे कहते हैं कैश प्राइस। डाउन पेमेंट, कितना पैसा आप ऑन द स्पॉट दे रहे हैं उस चीज को बुक करने के लिए, उसको कहते हैं down payment. Then hire purchase price, अगर हम कैश प्राइस के अंदर इंटरेस्ट का पोर्शन मिला दें या फिर डाउन पेमेंट के अंदर सारी इंस्टॉलमेंट ऐड कर दे तो जो प्राइस बनता है उसे बोला जाता है Hire Purchase प्राइस। ओके, तो ये कुछ चीजें हमने टर्म्स एक्सेट्रा सीखी थी। उसके बाद हमने स्पेशल फीचर्स भी पढ़ी थी कि भाई पोजेशन मिल जाएगी इमीडिएट, लेकिन ओनरशिप लास्ट इंस्टॉलमेंट जब तक पे नहीं करते तब तक आपको ट्रांसफर नहीं होगी। और अगर आपने किसी भी इंस्टॉलमेंट में डिफॉल्ट कर दिया तो हायर वेंडर के पास राइट है, वो आएगा और अपनी चीजें लेकर चला जाएगा, अपनी चीज की पोजेशन को लेकर वो वापस जा सकता है without compensating the hire purchaser. तो ऐसी बातें हमने करी थी। उसके बाद हमने इंस्टॉलमेंट सेल सिस्टम देखा था, क्योंकि चैप्टर के नाम में instalment sale system, instalment purchase system ऐसे वर्ड ऐड रहते हैं। Instalment sale is just like a normal sale कि आपने कोई चीज खरीदनी और आपने इंस्टॉलमेंट्स बनवा ली, उसको गवर्न किया जाता है सेल ऑफ गुड्स एक्ट 1930 के द्वारा। जब आप चीज को परचेज करेंगे उसी समय पर यह डिसाइड हो जाएगा कि भाई Hire Purchase की ट्रांजैक्शन है कि इंस्टॉलमेंट सेल की ट्रांजैक्शन है। सेल ऑफ गुड्स एक्ट 1930 के अकॉर्डिंगली इंस्टॉलमेंट सेल के सिस्टम को गवर्न किया जाता है, जिसमें अगर आपने किसी भी इंस्टॉलमेंट में डिफॉल्ट कर दिया तो सेलर के पास राइट नहीं है कि आकर आपकी चीज को वापस ले जाए, क्योंकि इंस्टॉलमेंट सेल वाले सिस्टम में जैसे ही आप पैसे देते हो, डाउन पेमेंट भी चाहे देते हो, आप इमीडिएटली ओनर बन जाते हो। जबकि Hire Purchase में ऐसा नहीं होता, वहां पर आपको सिर्फ पोजेशन मिलती है, ओनरशिप के लिए you need to wait till the payment of the last instalment.
तो ये कुछ डिफरेंस के पॉइंट थे। उसके बाद हम प्रैक्टिकल वाले पार्ट पर आए थे। प्रैक्टिकल में अभी क्लास पजल होम पजल बहुत दूर है। हमने कहा था सबसे पहले इस चैप्टर में जो मास्टरी करनी है that is over the cash price, interest, instalment and hire purchase price. कोई भी क्वेश्चन जब करेंगे ये चीजें सबसे महत्वपूर्ण रहेंगी कि भाई कैश प्राइस कितना था, इंस्टॉलमेंट कितने रुपए की है, हर इंस्टॉलमेंट के अंदर इंटरेस्ट कितने रुपए का और Hire Purchase प्राइस कुल मिलाकर कितना बनता है। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की सिचुएशंस जो है हमारे सामने बनेगी, जहां पर कई बार कैश प्राइस गिवन होगा, इंटरेस्ट नहीं होगा, कई बार दोनों गिवन होंगे, कई बार इंटरेस्ट गिवन होगा, इंटरेस्ट गिवन नहीं होगा, कैश प्राइस गिवन होगा। तो किस तरह से इन केसेस को समझना है, हमने एक केस लास्ट क्लास में स्टार्ट किया था, तो फटाफट से उसको गो थ्रू करेंगे और फिर आगे की बातचीत करते हैं आरंभ। तो आइए दोस्तों, ये लीजिए, ये हमने कॉन्सेप्ट नंबर थ्री के नाम से लिखा था, cash price given, rate of interest given. तो इसमें हमने कहा था केस नंबर वन क्या है, question doesn't provide the amount of instalment, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन आपको नंबर ऑफ इंस्टॉलमेंट बताएगा जहां से हम इंस्टॉलमेंट का अमाउंट निकाल सकते हैं, और यही मानेंगे कि इंस्टॉलमेंट के अंदर इंटरेस्ट इंक्लूड नहीं है। केस नंबर वन हमने किया था, केस ए के अंदर क्वेश्चन वन, कैश प्राइस था दस लाख, डाउन पेमेंट बीस परसेंट थी, यानी कि दो लाख तो इमीडिएटली दे दिया, आठ लाख पेंडिंग रह गया। उसको कैसे पे करना था, चार इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट में, तो आठ लाख डिवाइड बाय चार, दो लाख पर एनम हो गया। रेट ऑफ इंटरेस्ट था बीस परसेंट, तो हमने क्या कहा कि हर इंस्टॉलमेंट का अमाउंट जो है वो दो लाख रुपए, लेकिन सिर्फ प्रिंसिपल पोर्शन। और उसके बाद हमने एक टेबल बनाया था जिसमें कंप्यूटेशन किया था इंटरेस्ट और इंस्टॉलमेंट का। हमने ये सीखा था कि जो इंटरेस्ट की कंप्यूटेशन है that is only and only on the outstanding principal balance. तो हर साल के स्टार्टिंग में जितना प्रिंसिपल बैलेंस आउटस्टैंडिंग है उसके ऊपर आपने इंटरेस्ट लगाना है, और क्योंकि ये प्रिंसिपल अमाउंट धीरे धीरे कम होता जाएगा, बिकॉज हर बार आप इंस्टॉलमेंट पे करते हो तो प्रिंसिपल का अमाउंट कम होता जाएगा, तो इसी कारण हर साल इंटरेस्ट का अमाउंट आपका कम होता चला जाता है। ठीक है ना, आप नॉर्मल लाइफ में भी दे सकते हैं। आपने कभी होम लोन लिया हो, कार लोन लिया हो, scooter loan, two wheeler loan, four wheeler, किसी भी टाइप का लोन लिया हो, अगर आप उनकी स्टेटमेंट देखेंगे, स्टेटमेंट के अंदर हर इंस्टॉलमेंट की जो डिटेल होगी, इंटरेस्ट सबसे पहले सबसे ज्यादा होता है, फिर धीरे धीरे हर इंस्टॉलमेंट में कम होता चला जाता है। ठीक है ना। तो भाई केस ए हमने कर लिया था, केस ए में क्वेश्चन वन कर लिया था, केस ए में ही एक और क्वेश्चन करने जा रहे हैं, क्वेश्चन टू। ये लीजिए गाइस, केस ए में ही क्वेश्चन नंबर टू करने जा रहे हैं। लिखते हैं इसे same as question one, same as question one except that Except that rate of interest, except that बेटा लिखेंगे rate of interest 20% per annum is compounded half yearly. Except that rate of interest 20% per annum is compounded half yearly. बाकी पूरा क्वेश्चन सेम है, कैश प्राइस 10 लाख, <coughs> डाउन पेमेंट 20% एक्सेट्रा एक्सेट्रा, और चार इंस्टॉलमेंट्स हैं। जो हमने लिखा था यहाँ, कैश प्राइस 10 लाख है, डाउन पेमेंट 20% है, बैलेंस चार इंस्टॉलमेंट पे करना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ लिखा था 10% पर एनम कंपाउंडेड एनुअली, और मैंने इसमें चेंज क्या करा दिया, अब कंपाउंडेड हाफ ईयरली बोल दिया, बाकी सारी चीज सेम है। तो इसके कारण फर्क क्या पड़ेगा? कंपाउंडेड हाफ ईयरली का मतलब है कि जो बैंक है, जो हायर पर, हायर वेंडर है, जो आपसे इंटरेस्ट चार्ज कर रहा है, वो पहले छह महीने का इंटरेस्ट लगाता है। ईयर के बिगिनिंग में जो प्रिंसिपल था उस पर पूरे बारह महीने का इंटरेस्ट नहीं लगाता, पहले छह महीने का इंटरेस्ट लगाया, छह महीने का जो इंटरेस्ट आ गया प्रिंसिपल के अंदर वो इंटरेस्ट ऐड किया, और ये जो टोटल वैल्यू बन गई फिर इसके ऊपर अगले छह महीने का इंटरेस्ट लगाया। कैसे, आइए देखते हैं, आइए समझें। लेट्स से ये बिगिनिंग ऑफ ईयर है और ये बेटा एंड ऑफ ईयर है, तो यहां बीच में क्या आ गया, मिड ऑफ द ईयर, यानी कि ये six months, these are six months और ये आपके हैं बैलेंस सिक्स मंथ्स, ठीक है ना। क्वेश्चन ये कहता है कि भाई अगर ये सौ रुपए बिगिनिंग में है ना, तो पहले इसके ऊपर बीस परसेंट लगेगा छह महीने का। यहां होगा सौ रुपया बिगिनिंग में है तो hundred into twenty percent into six by twelve कितना आ गया जी, टेन। तो यहां आप कहेंगे बिगिनिंग में टेन था, दस रुपया और ऐड हो गया, तो छह महीने के बाद ये हो गया जी एक सौ दस रुपए। हाफ ईयरली कंपाउंडिंग का मतलब है कि छह महीने बाद रुक जाओ, छह महीने के बाद वैल्यू निकालो, जो स्टार्टिंग में सौ थी अब हो गई एक सौ दस, बाकी के छह महीने के लिए इस एक सौ दस परसेंट, एक सौ दस रुपए पर लगाओ interest, again twenty percent for six month. ये कितना आता है जी, <clears throat> एक सौ दस का बीस परसेंट, छह बटे बारह, ग्यारह रुपए आना चाहिए।
ये आ गया जी ग्यारह रुपए, यानी कि एट द एंड ये वैल्यू कितनी हो गई, 110 प्लस ग्यारह एक सौ इक्कीस। समझिएगा इस बात को, कंपाउंडेड हाफ ईयरली का मतलब है कि बीच में छह महीने बाद रेस्ट देंगे, जो टोटल वैल्यू बनेगी इंटरेस्ट को मिलाकर छह महीने के, अब उसके ऊपर लगाएंगे अगले छह महीने का इंटरेस्ट। अगर ये कंपाउंडेड ईयरली होता, अगर कंपाउंडेड ईयरली होता तो हम सीधा ही कहते हैं सौ रुपए पूरे साल का इंटरेस्ट एक बार लगता, सौ गुना बीस परसेंट बीस रुपए, और ये वैल्यू हो जाती hundred plus twenty is equal to hundred and twenty. ये कब होता? इफ कंपाउंडेड ईयरली, जैसा कि केस ए में था। अगर कंपाउंडेड ईयरली होता तो बेटा इस तरह से हो जाता, एक सौ बीस रुपए आता, जो कि हमने पिछले क्वेश्चन में भी किया, रेट ऑफ इंटरेस्ट ट्वेंटी था तो हमने ट्वेंटी को लेकर ही कर दिया। ये देखिए पिछला जो क्वेश्चन किया यहां पर इंटरेस्ट कितना लिया, ट्वेंटी परसेंट, लेकिन जैसे ही क्वेश्चन का कंपाउंडेड हाफ ईयरली है, इसका मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट पूरे साल का ट्वेंटी नहीं है। अगर मैं यहां से कंप्यूट करना चाहूं, आपकी बिगिनिंग में वैल्यू सौ, एट द ईयर एंड हो गई एक सौ इक्कीस, मतलब इफेक्टिवली इंटरेस्ट कितने रुपए का लगा है, इफेक्टिवली जो इंटरेस्ट है वो लगा इक्कीस रुपए का। इफेक्टिवली इंटरेस्ट इज ट्वेंटी वन रुपी। और मुझे रुपी से क्या लेना देना भाई, हमें तो परसेंटेज निकालनी है, इसे मैं अलग से रख देता हूं क्योंकि ये तो हमने सेपरेट किया सिर्फ समझने के लिए। इफेक्टिवली इंटरेस्ट इक्कीस रुपए का है। अगर मैं इंटरेस्ट की परसेंटेज निकालना चाहूं, effective interest percentage is equal to interest है इक्कीस रुपए का, बिगिनिंग में वैल्यू थी सौ रुपए गुना सौ, परसेंटेज निकालना है तो गुना सौ, ट्वेंटी वन परसेंट। तो हमारे केस टू में, केस ए के क्वेश्चन टू में इक्कीस प्रतिशत का इंटरेस्ट रेट आएगा due to compounding half yearly. देख लीजिए, कोई दिक्कत दुविधा नहीं होनी चाहिए, इसे नोट कर लेंगे, फिर आगे बढ़ते हैं।
चलिए जी, आई होप ये हो गया नोट। तो बिल्कुल आगे सिंपल जैसे लास्ट टाइम किया था computation of interest and instalment, same way में आगे बढ़ जाएंगे। ये लीजिए computation of interest and instalment, same column, year, hierarchy maintain करेंगे, ईयर, आउटस्टैंडिंग प्रिंसिपल और बैलेंस I can say interest at the rate 21%। तो भाई this is the key highlight of this question number 2, interest लगेगा 21% के हिसाब से, then principal and in the end instalment. Let it be A B C D and E. तो C जो है that is B into 21%, D तो गिवन है और E इंस्टॉलमेंट कैसे आ जाएगा, C प्लस D करते हुए बेटा, ठीक है ना। यही सेम चीज हमने यहां पर भी लिखी थी, फर्क सिर्फ क्या हो रहा है, 20 की बजाय 21% का इंटरेस्ट आ रहा है। आइए कंटिन्यू करते हैं। ईयर आ गया जी 1 2 3 एंड 4। आउटस्टैंडिंग बैलेंस कितना है स्टार्टिंग में 8 लाख, पिछले क्वेश्चन जैसा ही है सेम, 10 लाख रुपए था आपका कैश प्राइस, जिसमें से 20% आपने डाउन पेमेंट दिया 2 लाख, तो बचा था 8 लाख रुपए। इस 8 लाख रुपए पर 21%, 1,68,000, प्रिंसिपल अमाउंट है 2 लाख का, तो इंस्टॉलमेंट हो गई 3,68,000 की, प्रिंसिपल में इंटरेस्ट ऐड कर दिया। आपका जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस था 8 लाख, इसमें से 2 लाख का प्रिंसिपल आपने दे दिया, तो कितना रह गया, 6 लाख रुपए का प्रिंसिपल। 6 लाख रुपए का 21%, 1,26,000। प्रिंसिपल अमाउंट है 2 लाख बेटा, तो टोटल हो गया 3,26,000 रुपए। 6 लाख का प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग था, 2 लाख का प्रिंसिपल चला गया, कितना रह गया, 4 लाख।
4 लाख का 21% 84,000, प्रिंसिपल है 2 लाख, मतलब you paid 2,84,000 and in the end outstanding principal only rupee 2 lakh. तो 2 लाख का 21% at the end 42,000, principal is 2 lakh, so you paid 2,42,000। बिल्कुल सेम मैनर में किया, नयापन सिर्फ क्या था, रेट ऑफ इंटरेस्ट 20 की बजाय 21 हो गया जी। लिख लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है गाइस, क्वेश्चन नंबर 3 पर बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन नंबर 2 हो गया। Question 3, come on, same as question 1 except that question 1 जैसा ही है। क्वेश्चन 1 में हमने क्या लिखा था ये देखिए, हमने कहा था balance is to be paid at the end of each year in 4 equal annual instalment. अब मैं एनुअल की बजाय क्या कर रहा हूं, half yearly, half yearly instalment. Except that balance is to be paid in 4 equal half yearly installments. Balance is to be paid in 4 equal half yearly installments. 4 equal half yearly installments. Rate of interest दोबारा लिखना है तो मैं लिख देता हूं, rate of interest 20% per annum. Rate of interest 20% per annum. Note कर लीजिए, same as question 1 except that balance is to be paid in 4 equal half yearly instalment. Rate of interest 20% per annum. तो पहले क्वेश्चन में क्या हो रहा था कि आप हर साल के बाद इंस्टॉलमेंट पे कर रहे थे, 4 इंस्टॉलमेंट थी 4 साल में, लेकिन यहां 4 इक्वल हाफ ईयरली है।
Cash price same 10 lakh, down payment कर दिया 2 लाख, इमीडिएटली बैलेंस रह गया 8 लाख। तो उस 8 लाख रुपए को हमने 4 इक्वल इंस्टॉलमेंट पे करना है। तो इंस्टॉलमेंट का अमाउंट तो अब भी 2 लाख ही है, इंस्टॉलमेंट के अंदर जो प्रिंसिपल है वो अब भी 2 लाख है। फर्क क्या पड़ा कि पहले एक एक साल का गैप था, अब छह छह महीने का गैप है। यार बड़ी सिंपल सी बात है, जब 6 महीने बाद मैं इंस्टॉलमेंट पे कर रहा हूं तो पूरे साल का इंटरेस्ट थोड़ी लगाओगे, कितने महीने का लगाओगे? 6 महीने का। तो बात सिर्फ इतनी है कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट 20% दिया है वो पर एनम है, मुझे उसको कन्वर्ट कर लेना है कि यार ये तो पूरे साल का है, 6 महीने का इंटरेस्ट कितना लगेगा। सो इजी, 20% की बजाय आ जाएगा 10%। ये देखिए हम कह रहे हैं कि अगर ये बिगनिंग ऑफ ईयर है और ये एंड ऑफ ईयर है तो ये क्या हो गया जी, मिड ऑफ ईयर, मतलब 6 महीने निकल गए, ठीक है ना। ये हो गया मिड ऑफ ईयर। जो 20% इंटरेस्ट है वो पूरे साल का है, 20% तो पर एनम है। अगर मैंने इंस्टॉलमेंट यहीं पर ड्यूरिंग द ईयर मिड में ही पे कर दी तो मुझसे 20% थोड़ी लोगे यार, आधे साल का ही तो लोगे। तो आधे साल का हो गया 20% इंटू 1/2 10%, तो मेरी इंस्टॉलमेंट पर 10% का ही इंटरेस्ट लगेगा, ठीक है ना। लिख देते हैं as installment is being paid half yearly, so interest shall also be of 6 months. So interest shall also be for 6 months, that is 20% into 1 by 2 further equal to 10%, ठीक है ना। तो दूसरे क्वेश्चन में इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट सीखने को मिला। अगर इफेक्टिवली जो कंपाउंडिंग है वो आपकी 6-6 महीने पर हो रही है, लेकिन यहां वो चक्कर नहीं है, यहां इंस्टॉलमेंट ही हाफ ईयरली होगी, तो भाई इंटरेस्ट जो है वो आधे साल का ही लगेगा। Computation of interest and instalment.
Computation of interest and instalment. ध्यान रखेंगे अब तक आप जो इसके अंतर्गत कॉलम्स बनाते थे, सबसे पहला कॉलम क्या लिखते थे, ईयर, वहां लिख रहे थे वन टू थ्री फोर। अब तो भाई ईयर दो ही है, ईयर लिख रहे थे पहले वन टू थ्री फोर, अब ईयर नहीं, अब इंस्टॉलमेंट है वन टू थ्री फोर। और ज्यादा पिक्चर क्लियर करने के लिए मैं यहां पर क्या कर देता हूं, ईयर भी डाल देता हूं और इंस्टॉलमेंट भी डाल देता हूं। ईयर, इंस्टॉलमेंट, आउटस्टैंडिंग बैलेंस यानी कि principal, interest at the rate ten percent, ये प्रिंसिपल अमाउंट, और ये आ गया जी finally instalment A B C D E और एफ। तो इस केस में जो डी है that will be C into ten percent और एफ हो जाएगा आपका D plus E, principal plus interest. देखेंगे आराम से कैसे। सबसे पहले ईयर वन इंस्टॉलमेंट वन, उसके बाद ईयर तो वन ही रहेगा और इंस्टॉलमेंट नंबर टू आ जाएगा क्योंकि एक साल के अंदर दो इंस्टॉलमेंट है। फिर ईयर नंबर दूसरा स्टार्ट हुआ इंस्टॉलमेंट थ्री और ईयर नंबर दो ही में ही चौथी इंस्टॉलमेंट। समझ रहे हैं, दो साल के अंदर चारों इंस्टॉलमेंट आपने पे कर दी। पहले क्या हो रहा था, एक दो तीन चार, चार साल तक जा रहा था, लेकिन अब ऐसा नहीं, अब ऐसा नहीं। स्टार्टिंग में आउटस्टैंडिंग बैलेंस कितना है, आठ लाख, क्योंकि दो लाख तो आपने डाउन पेमेंट दे दिया था। आठ लाख रुपए के ऊपर दस प्रतिशत का इंटरेस्ट आ गया अस्सी हजार। हम प्रिंसिपल दो लाख रुपए देने वाले थे, तभी याद आया कि भाई इंटरेस्ट भी तो देना है, तो पहली बार इंटरेस्ट कितना है, अस्सी हजार का। टोटल हो गया बेटा दो लाख अस्सी हजार। आठ लाख में से दो लाख का प्रिंसिपल पे कर दिया, छह लाख रह गया। इस छह लाख रुपए के ऊपर दस परसेंट साठ हजार, दो लाख का प्रिंसिपल अमाउंट है तो इंस्टॉलमेंट हो गई दो लाख साठ हजार। छह में से दो लाख का प्रिंसिपल पे कर दिया, चार लाख रह गया। चार लाख के ऊपर दस प्रतिशत चालीस हजार। प्रिंसिपल दे रहे हैं भाई, क्या हो गया है तुमको, दो लाख चालीस हजार। अंत में रह गया आउटस्टैंडिंग बैलेंस दो लाख, तो दो लाख का दस प्रतिशत बेटा बीस हजार। प्रिंसिपल दे रहे हैं दो लाख का, तो टोटल दे रहे हैं दो लाख बीस हजार रुपए। ये लीजिए नोट करिए।
चलिए गाइस बढ़ते हैं आगे। इस क्वेश्चन से एक और लर्निंग है, मैं आपको बता दूं। ये देखो, जब आपने क्वेश्चन 1 किया या 2 किया, वहां पर क्या था, क्योंकि आप 4 साल तक इंस्टॉलमेंट्स पे कर रहे थे तो आपको इंटरेस्ट कितना देना पड़ा, 168, 126, 84 और 42, मतलब 4 लाख रुपए से ऊपर की बात पहुंच गई। जबकि अगर आपने 2 साल के अंदर ही काम खत्म कर दिया तो आपका अप्रोक्सीमेटली 2 लाख के आसपास इंटरेस्ट बन रहा है। जितना लंबा समय होगा पे करने का उतना ज्यादा इंटरेस्ट जाएगा। जैसे कि मान लो आप कभी भी कोई लोन लेते हो, आप गाड़ी खरीद रहे हो, तो आपके पास ऑप्शन है कि 3 साल का लोन ले कि 5 साल का लोन ले। अगर आप 5 साल का लोन लेते हो तो ऑब्वियसली उस केस में इंटरेस्ट हमेशा ज्यादा होगा as compare to 3 year. Reason simple है जो मैंने बताया था, सारी चीजें किसके ऊपर वर्क करती हैं, टाइम वैल्यू ऑफ मनी, जिसके ऊपर हमारा पूरा फाइनेंशियल मैनेजमेंट का सब्जेक्ट टिका है। अगर आप 3 साल तक इंस्टॉलमेंट दे रहे हो, मतलब आपने दूसरे पर्सन की जो पेमेंट करनी थी उसको 3 साल लेट किया, तो वो 3 साल का इंटरेस्ट चार्ज करेगा। जबकि अगर आपने उस पार्टी की पेमेंट 5 साल लेट की, क्योंकि आप धीरे धीरे 5 साल में पे कर रहे हो, तो उसका 5 साल का नुकसान होता है इंटरेस्ट का, तो वो आपसे ज्यादा पैसा चार्ज करेगा। ठीक, वापस आते हैं, ये देखिए याद दिलाते हैं आपको, चल क्या रहा है हमारा कॉन्सेप्ट 3 चल रहा है। Cash price is given, rate of interest given. जितने भी 3 सिचुएशन की मैंने अब तक तीन के तीन क्वेश्चन किए, सब में कैश प्राइस भी था, रेट ऑफ इंटरेस्ट भी था, और हम इसमें केस से क्या कर रहे थे, question doesn't provide amount of instalment. Question number of instalment बताता था, हम, हम खुद ही निकाल लेते थे। जैसे इन तीनों क्वेश्चन में कॉमन क्या था, 10 लाख में से 2 लाख आपने इमीडिएटली पे किया, जो 8 लाख बच गया उसको 4 इंस्टॉलमेंट में पे करना है, तो 8 लाख डिवाइड बाय 4 किया, 2 लाख आ गया। क्वेश्चन ने इंस्टॉलमेंट का अमाउंट नहीं बनाया था, हमने खुद निकाल लिया। अब इसी में केस बी करते हैं। केस बी कॉन्सेप्ट यही चल रहा है, इसमें केस बी लिखिएगा, question gives the amount of instalment, question provides the Amount of installment comma which doesn't include interest. Question provides the amount of installment which doesn't include interest. लिखिए बेटा क्या हो रहा है। क्वेश्चन इंस्टॉलमेंट का अमाउंट बताएगा लेकिन उसके अंदर इंटरेस्ट नहीं होगा, वो हमें पता चल जाएगा। अभी क्वेश्चन करेंगे तो समझ लेंगे, अदरवाइज ये समझ लो कि पिछला क्वेश्चन है क्वेश्चन 1, उसमें क्वेश्चन ने खुद ही कह दिया कि भाई इंस्टॉलमेंट जो है ना वो 2 लाख रुपए की है। अब 2 लाख रुपए की अगर 4 इंस्टॉलमेंट है तो 8 लाख बनता है, और कैश प्राइस भी 10 लाख में से 2 लाख की डाउन पेमेंट माइनस करो तो 8 लाख ही देना बनता है। यार जितना बैलेंस रह गया, अगर इंस्टॉलमेंट का टोटल अमाउंट उतना ही है, इसका मतलब इसमें अभी तक इंटरेस्ट इंक्लूड नहीं है, क्योंकि हम जानते हैं कि इंस्टॉलमेंट्स का पैसा मिलाकर हमेशा आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस से ज्यादा बनना चाहिए। तो अगर क्वेश्चन इस टाइप का होगा तो we will follow the same methodology जो हमने फॉलो की अभी अभी। लिखेंगे इन सच सिचुएशन, हमने इसमें कुछ लिखा था, we shall solve same as per case A. तो जैसा केस ए में सीखा वही वाला सेम यहां पर आपने कॉन्सेप्ट लगा देना। क्वेश्चन करते हैं जी, क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 4 ये लीजिए। कैश प्राइस 60,000 रुपए, डाउन पेमेंट 15,000 रुपए, rate of interest 5% per annum, balance amount, balance amount to be paid in three installments of rupee 15,000 each. Balance amount to be paid in three installments of rupee 15,000 each. बस इतना ही प्रश्न है। कैश प्राइस गिवन है तो हमें क्या करना है, इंटरेस्ट ऑब्वियसली कंप्यूट करना है। पहले समझ लेते हैं कैश प्राइस कितना है, 60,000, डाउन पेमेंट हो गई 15,000, तो आउटस्टैंडिंग कितना रह गया? सेम हायरार्की में मेंटेन करना चाहूंगा, यहां जो वर्डिंग थी बैलेंस कैश प्राइस, ये लीजिए जी। Let us see the solution, आराम से ध्यान से देखेंगे। कैश प्राइस कितना है, 60,000 रुपए। आपने डाउन पेमेंट कितना कर दिया, 15,000 रुपए का, तो बैलेंस कैश प्राइस कितना रह गया? बैलेंस कैश प्राइस टोटल 60,000 की चीज थी, टोटल 60,000 की चीज थी, 15,000 आपने पे कर दिया, पुत्र कितना रह गया, 45,000 रुपी रह गया। क्वेश्चन ने क्या बोला, amount to be paid in, in three instalment of 15,000 each. अगर मैं टोटल ऑफ ऑल इंस्टॉलमेंट देखूं, टोटल ऑफ ऑल इंस्टॉलमेंट्स कितनी है, क्वेश्चन ने कहा जी पंद्रह पंद्रह हजार रुपए की ना तीन इंस्टॉलमेंट देनी ने, तो 15,000 गुना तीन कितना हो गया जी, 45,000 रुपी। आपका जो बैलेंस कैश प्राइस रहता है, इंस्टॉलमेंट का अमाउंट उतना ही बन गया। आइडियली इंस्टॉलमेंट का अमाउंट इससे ज्यादा बनना चाहिए, क्योंकि इंस्टॉलमेंट के अंदर तो भाई इंटरेस्ट भी ऐड होगा ना। लेकिन अगर इंस्टॉलमेंट का अमाउंट आपके बैलेंस कैश प्राइस से मैच कर गया, इसका मतलब है कि इंस्टॉलमेंट डजंट इंक्लूड इंटरेस्ट। तो यही केस हम कर रहे हैं। केस भी क्वेश्चन ने इंस्टॉलमेंट का अमाउंट दिया तो सही, लेकिन उसके अंदर इंटरेस्ट नहीं है। लिखेंगे as, as the amount of installments, as the amount of installments matches with the Balance cash price, it means installment doesn't include interest. It means installment doesn't include interest. Guys believe me, हम बहुत डिटेल में कर रहे हैं, सब कुछ मैं लिखवा कर आपको दे रहा हूं सो दैट रिवीजन के समय किसी प्रकार की दिक्कत ना आए और आप हमेशा अहेड रहें as compare to your colleagues. Otherwise इतनी चीज लिखे बिना भी सीधा टेबल बना सकता था और शायद मेरा एक से डेढ़ लेक्चर यहां पर सेव हो जाता इस चैप्टर में। लेकिन एजेंडा वो नहीं है, एजेंडा है कि सब बच्चों को अच्छे से सारी चीजें समझ आनी चाहिए। चलिए इसके बाद अपना टेबल बनाएंगे, computation of interest and installment. Computation of interest and installment. Year, outstanding balance, interest at the rate मैंने कितना लिखवाया जी, पांच परसेंट। प्रिंसिपल हम कितना पे कर रहे हैं और इंस्टॉलमेंट ए बी सी डी और ई। सी कैसे आएगा, जितना आपका आउटस्टैंडिंग बैलेंस है उसके ऊपर पांच प्रतिशत आएगा। C is equal to B into five percent. और ई कैसे आ जाएगा, C plus D, principal plus interest. ठीक हो गई बात। हमने क्या बोला, साठ हजार में से पंद्रह दे दिया, मतलब कितना आउटस्टैंडिंग है, पैंतालीस हजार। तो आउटस्टैंडिंग जो स्टार्टिंग में फोर्टी फाइव थाउजेंड उसके ऊपर इंटरेस्ट लगना चालू होगा। बाकी का तीन इंस्टॉलमेंट में देना है, तो इंस्टॉलमेंट बनेगी तीन, वन टू और थ्री। सबसे पहले आउटस्टैंडिंग बैलेंस कितना है बेटा, फोर्टी फाइव थाउजेंड, तो फोर्टी फाइव थाउजेंड के ऊपर फाइव परसेंट लगाएंगे, टू टू फाइव जीरो आ गया। फोर्टी फाइव थाउजेंड का five percent two two five zero. Principal कितना है, पंद्रह हजार रुपए हर इंस्टॉलमेंट में प्रिंसिपल है, तो टोटल हो गया सत्रह हजार दो सौ पचास रुपए। इतने रुपए की हमारी पहली इंस्टॉलमेंट जो है जाएगी। I hope it's comfortable. उसके बाद पैंतालीस हजार में से आपने कितना पे कर दिया प्रिंसिपल, पंद्रह, तो कितना प्रिंसिपल रह गया भाई, तीस हजार। तीस हजार रुपए के ऊपर पांच प्रतिशत लगाया, पंद्रह सौ। पंद्रह हजार का प्रिंसिपल है तो सोलह हजार पांच सौ रुपया यानी कि आपका पे हुआ, सोलह हजार पांच सौ रुपए की इंस्टॉलमेंट। तीस हजार का जो आउटस्टैंडिंग था स्टार्टिंग में, उसमें से पंद्रह हजार का आपने फिर पे कर दिया, तो लास्ट में कितना रह गया आउटस्टैंडिंग, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार का पांच प्रतिशत सात सौ पचास, प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग था पंद्रह जो इंस्टॉलमेंट में दे दिया, और ये आया जी पंद्रह हजार सात सौ पचास रुपए। ठीक है, नोट कर लेंगे। चलिए गाइस, ये हुआ हमारा जी केस बी, जहां हमने कहा क्वेश्चन इंस्टॉलमेंट तो देगा लेकिन उसमें इंटरेस्ट इंक्लूड होगा। और याद रहिए केस ए बी किसके अंडर बन रहे हैं, हमारा जो कॉन्सेप्ट है जहां हमने कहा था कि कैश प्राइस इज गिवन और rate of interest is given. तो जब भी कैश प्राइस और रेट ऑफ इंटरेस्ट दोनों चीजें हम एक टेबल बनाते हैं और इस टेबल के माध्यम से इजीली कोई भी क्वेश्चन हो सॉल्व हो जाता है, ठीक है ना। अच्छा, साथ में ये भी बता दूं, जो मैंने यहाँ पर क्वेश्चन टू और थ्री कराए थे ना आपको, वो सिर्फ एक्सेप्शन के तौर पर समझाए कि कंपाउंडेड हाफ ईयरली हो या रेट ऑफ इंटरेस्ट इंस्टॉलमेंट आपकी हाफ ईयरली हो तो उस केस में क्या होगा। नॉर्मली ईयरली इंस्टॉलमेंट ही रहती है, तो आपको हर क्वेश्चन में बहुत ताक झांक करके नहीं देखना। मतलब ऐसा नहीं कि आपको मेजोरिटी क्वेश्चन में ही मिलेगा। मेजोरिटी क्वेश्चन कैसे होंगे जो केस वन जैसे हैं, मतलब rate of interest per annum होगा और कंपाउंडेड भी ईयरली सिस्टम होगा, ठीक। चलिए केस बी भी हमारा हो गया, केस सी पर आइए। Case C, question provides the amount of installment, question provides the amount of installment. B में भी यही लिखा था, question provides the amount of installment. वहां क्या लिखा था, which doesn't include interest. अब यहां क्या आएगा, which includes interest, which includes interest. अब ये कुछ डिफरेंट, अब तक केस ए और केस बी दोनों एक जैसी बात कह रहे थे, लेकिन यहां पर क्या हुआ, क्वेश्चन आपको कह रहा है कि जो इंस्टॉलमेंट का अमाउंट है ना उसके अंदर इंटरेस्ट इंक्लूड है। कैसे करेंगे? अभी तक हम क्या करते थे, इंस्टॉलमेंट खुद निकालते थे, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट करते हुए लास्ट कॉलम में, लेकिन अब जो इन, आपको इंस्टॉलमेंट गिवन है उसके अंदर इंटरेस्ट ऑलरेडी इंक्लूड है। तो यहां दिक्कत क्या आती है कि आपके पास प्रिंसिपल नहीं है, इंटरेस्ट का अमाउंट नहीं है। क्वेश्चन के माध्यम से करेंगे, एक लाइन जरूर लिख देते हैं, in such a situation, in such situation make a forward table, in such situation make a forward table. क्या होता है अभी सीख लेंगे, जो अभी तक कर रहे थे वो भी फॉरवर्ड टेबल ही होता है, ठीक है ना, तो घबराए नहीं। क्वेश्चन के माध्यम समझते हैं हम कितने प्रश्न कर चुके हैं, नंबरिंग हमारी कंटिन्यू रहनी चाहिए क्वेश्चन चार तक। ये आ गया जी क्वेश्चन नंबर पांच, क्वेश्चन नंबर पांच, वन मिनट जी। Now let us write down question number five हम लिख रहे हैं जी, cash price rupee thirty seven thousand five hundred, down payment five thousand rupee, balance to be paid in five yearly installments of, balance to be paid in five yearly installments of rupees 7500 each, rate of interest 5% per annum.
ये लीजिए, rate of interest five percent per annum. तो ये क्वेश्चन है, कैश प्राइस दिया, डाउन पेमेंट दिया और बैलेंस कैसे पे करना है, इंस्टॉलमेंट का अमाउंट भी दिया। अभी हमें कैसे पता चलेगा कि इंस्टॉलमेंट इंक्लूड्स इंटरेस्ट, वो देखते हैं आइए। तो कैश प्राइस जो गिवन है लिखेंगे बेटा आइए, कैश प्राइस 37,500, डाउन पेमेंट कितनी है पांच हजार रुपए। जो चीज थी वो सैंतीस हजार पांच सौ रुपए की थी, आपने पांच हजार तो इमीडिएटली दे दिया, तो बैलेंस कितना रह गया? बैलेंस कैश प्राइस सैंतीस हजार पांच सौ माइनस पांच हजार यानी कि बत्तीस हजार पांच सौ रुपए, थर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का बैलेंस कैश प्राइस रह गया। टोटल ऑफ ऑल इंस्टॉलमेंट्स कर लेते हैं एक बार। टोटल ऑफ ऑल इंस्टॉलमेंट्स पचहत्तर सौ रुपए की एक इंस्टॉलमेंट है, पांच इंस्टॉलमेंट है टोटल, तो आपका इंस्टॉलमेंट का अमाउंट मिलाकर बनता है सैंतीस हजार पांच सौ। ये क्या हुआ जी? ये आ गई मजे की बात। आपका जो बैलेंस कैश प्राइस है वो है बत्तीस पांच सौ, लेकिन जब इंस्टॉलमेंट्स का टोटल किया तो इंस्टॉलमेंट्स के माध्यम से सैंतीस हजार पांच सौ ज्यादा दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि इंटरेस्ट है। इट मींस जो अमाउंट ऑफ इंस्टॉलमेंट आपको गिवन है that includes the interest also. If I want to say कि what is the total interest over here, अगर मैं ये कहना चाहूं यहां पर टोटल इंटरेस्ट कितना है, total interest is equal to आपकी इंस्टॉलमेंट से टोटल सैंतीस पांच सौ की, जबकि कैश प्राइस आउटस्टैंडिंग है सिर्फ बत्तीस पांच सौ का, यानी कि पांच हजार रुपए का इंटरेस्ट है, पांच हजार रुपए का इंटरेस्ट है। और एडिशनली, एडिशनली अगर आप निकालना चाहो, निकालने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ नॉलेज पर्पस के लिए अगर मैं कहना चाहूं Hire Purchase प्राइस कितना है, मैंने आपको दो तरीके से सिखाया, या तो कैश प्राइस में इंटरेस्ट प्लस कर लो जो ज्यादा पॉपुलर है। कैश प्राइस कितना था सैंतीस हजार पांच सौ, इंटरेस्ट कितना है पांच हजार का, इंटरेस्ट कितना है पांच हजार का, तो ये टोटल आ गया बयालीस हजार पांच सौ। सैंतीस पांच सौ क्या है कैश प्राइस और 5000 क्या है, इंटरेस्ट का अमाउंट। तो टोटल 42,500 का मुझे Hire Purchase प्राइस पड़ेगा। समझ में आई बात? तो उसमें हमने लाइन लिखी थी as the amount of instalment matches with the balance cash price, it means instalment doesn't include interest. यहां क्या लिखेंगे, as the amount of instalment, as the amount of installments exceed the balance cash price, that means installment includes interest. तो क्वेश्चन आपको ऐसे खुद लिखकर नहीं बताएगा कि इंस्टॉलमेंट के अंदर इंटरेस्ट है कि नहीं, हमें थोड़ी सी वर्किंग करके पहचानना होगा। पहले यहां तक पहुंचिए, उसके बाद आगे का काम जो है करते हैं। लिखिए यहां तक जी। चलिए जी, तो हम कहते हैं कंप्यूटेशन, अब तक क्या लिख रहे थे heading, computation of interest and instalment. Instalment तो गिवन है, तो सिर्फ कंप्यूटेशन ऑफ इंटरेस्ट लिखेंगे चलेगा। कंप्यूटेशन ऑफ इंटरेस्ट, ध्यान से देखेंगे जी। पहला कॉलम तो वैसा ही है, ईयर, आउटस्टैंडिंग बैलेंस, मैं थोड़े से वर्ड्स यहां पर ऐड करूंगा, इन द बिगिनिंग। वैसे भी बिगिनिंग का ही चाहिए होता है, जो आपका ईयर के स्टार्टिंग में बैलेंस होता है आउटस्टैंडिंग, उसी के ऊपर तो इंटरेस्ट लगता है।
Then interest at the rate, कितना रेट दिया था क्वेश्चन है मैंने, 5%, interest at the rate 5%। ध्यान दें इंस्टॉलमेंट का अमाउंट आपको गिवन है। अब तक हम यहां क्या लिखते थे, प्रिंसिपल, क्योंकि प्रिंसिपल पता होता था, लेकिन अब इंस्टॉलमेंट का अमाउंट पता है। यहां मैं लिखूंगा प्रिंसिपल, जो चीज पता है वो पहले लिख दी, जो निकालनी है वो बाद में लिख दी। और यहां पर ऐड कर रहे हैं एक last column, outstanding balance at the end. Easily समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। ए बी सी डी ई और एफ। जो outstanding balance in the beginning है इसके ऊपर तो इंटरेस्ट लगेगा, I can say B into five percent, समझते हैं। डी जो है ये तो क्वेश्चन में गिवन है। ई कैसे आएगा, बड़ी आसान सी बात है यार। अब तक हम क्या करते थे, इंस्टॉलमेंट कैसे निकालते थे, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। अब मेरे पास इंस्टॉलमेंट है और इंटरेस्ट है, तो प्रिंसिपल कैसे आ जाएगा, इंस्टॉलमेंट में से इंटरेस्ट को माइनस कर देता हूं। तो E is equal to D minus C. बड़ी सिंपल सी बात है, इंस्टॉलमेंट अगर दे रहा हूं लेट से चालीस हजार की, फॉर एग्जांपल उसमें पांच हजार का इंटरेस्ट है, तो चालीस माइनस पांच पैंतीस हजार किस चीज का गया, प्रिंसिपल का गया। और ये लास्ट कॉलम एक लिखा है हमने outstanding balance at the end, एक मिनट जी, outstanding balance at the end, इसका क्या मतलब है कि साल के अंत में कितना प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग रह गया। हमने यहां लिखा था कॉलम नंबर दो में outstanding balance in the beginning B, जैसे हम स्टार्टिंग के क्वेश्चन में करते ना, क्वेश्चन वन टू एक्सेट्रा में कितना था आठ लाख, प्रिंसिपल कितना पे किया दो लाख, तो बैलेंस कितना रह गया छह लाख। तो यहां मैं क्या बोलूंगा, F is equal to beginning में कितना आउटस्टैंडिंग था बी, कितना प्रिंसिपल पे कर दिया ई। सर ये कॉलम बनाया क्यों? बेटा नहीं भी बनाओगे तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, इजी की इजीनेस के लिए बना दिया। इजीनेस क्या होगी अभी समझेंगे। आइए सबसे पहले आ गया जी ईयर नंबर वन, कितना आउटस्टैंडिंग बैलेंस है बिगिनिंग में। Outstanding balance in the beginning का मतलब होता है ये वाली वैल्यू, कैश प्राइस कितना रह गया आउटस्टैंडिंग, क्योंकि इसी के ऊपर इंटरेस्ट लगना चालू होता है। तो ये वैल्यू है जी बत्तीस हजार पांच सौ रुपए। कंप्यूटेशन मैंने क्यों ये इंटरेस्ट की, तो I will not do that again. बत्तीस हजार पांच सौ का पांच प्रतिशत किया, सोलह सौ पच्चीस आ गया। ध्यान से देखेंगे इंस्टॉलमेंट का अमाउंट कितना है, सेवेंटी फाइव हंड्रेड। क्वेश्चन ने बताया पांच इंस्टॉलमेंट है, हर इंस्टॉलमेंट पचहत्तर सौ की। सेवेंटी फाइव हंड्रेड की इंस्टॉलमेंट है, उसमें सोलह सौ पच्चीस का इंटरेस्ट है यार, तो बैलेंस जो दिया वो किस लिए दिया होगा, प्रिंसिपल के लिए आपने दिया होगा। बड़ी सिंपल सी बात है, हम ये जानते हैं कि प्रिंसिपल और इंटरेस्ट मिलाकर टोटल अमाउंट ऑफ इंस्टॉलमेंट बनता है। क्वेश्चन अगर कह रहे हैं इंस्टॉलमेंट पचहत्तर सौ की है और उसके अंदर वन सिक्स टू फाइव का इंटरेस्ट है, तो बैलेंस किसको बिलोंग करता है? प्रिंसिपल को। अब आपका outstanding balance in the beginning था बत्तीस पांच सौ, जिसमें से आपने प्रिंसिपल पे कर दिया फाइव एट सेवन फाइव, तो एट द एंड कितना रह गया पहले साल के अंत में? छब्बीस हजार छह सौ पच्चीस रुपए का प्रिंसिपल आपका फर्स्ट ईयर के एंड पे रह गया। सर आपने क्यों निकाला? बेटा मैंने पहले भी कहा थोड़ी देर पहले कि जरूरी नहीं है निकालना, हमने ईज के लिए निकाला। ईज कैसी कि जो पहले साल का एंड है वो अगले साल का क्या बनेगा? बिगिनिंग बनेगा। जी मैं इस वैल्यू को यहां लिख लूंगा छब्बीस हजार छह सौ पच्चीस। बड़ी सिंपल सी बात है, जो फर्स्ट ईयर का एंड है वो सेकंड ईयर का बिगिनिंग है। जैसे कि ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक होता है, पहले साल का क्लोजिंग स्टॉक अगले साल का ओपनिंग स्टॉक बनता है। तो अब सेम प्रोसीजर फॉलो करना है। छब्बीस हजार छह सौ पच्चीस का आउटस्टैंडिंग प्रिंसिपल है, आउटस्टैंडिंग बैलेंस है, तो इसके ऊपर इंटरेस्ट लगा लो पांच परसेंट, राउंडिंग ऑफ करते चलेंगे नियरेस्ट रुपी पर। तेरह सौ इकतीस इंस्टॉलमेंट है सेवेंटी फाइव हंड्रेड की, तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड में से वन डबल थ्री वन को माइनस कर दिया सिक्स वन सिक्स नाइन, और एट द एंड कितना रह गया बैलेंस? छब्बीस हजार छह सौ पच्चीस रुपए स्टार्टिंग में आपका पेंडिंग था, जिसमें से यू हैव पेड सिक्स वन सिक्स नाइन, तो बैलेंस रह गया टू जीरो फोर फाइव सिक्स, और जो दूसरे ईयर का क्लोजिंग है वो तीसरे ईयर का बिगिनिंग बन जाएगा टू जीरो फोर फाइव सिक्स। फाइव परसेंट किया वन जीरो टू थ्री, इंस्टॉलमेंट का अमाउंट है सेवेंटी फाइव हंड्रेड, इसमें से वन जीरो टू थ्री माइनस किया सिक्स फोर डबल सेवन, ओपनिंग बैलेंस था आउटस्टैंडिंग टू जीरो फोर फाइव सिक्स, उसमें से ये सिक्स फोर डबल सेवन को माइनस कर दीजिए वन थ्री नाइन सेवन नाइन। तीसरे साल का जो एंड है वो चौथे साल का बिगिनिंग बन गया, इसके ऊपर फाइव परसेंट सिक्स नाइनटी नाइन, इंस्टॉलमेंट का अमाउंट सेवेंटी फाइव हंड्रेड है, प्रिंसिपल हो गया six eight zero one, at the end वाला बैलेंस हो गया सेवन वन सेवन एट। फिफ्थ ईयर में आए सेवन वन सेवन एट इंटू फाइव परसेंट थ्री फिफ्टी नाइन सेवेंटी फाइव हंड्रेड टोटल दिया, थ्री फिफ्टी नाइन का इंटरेस्ट है तो बैलेंस गया प्रिंसिपल और आउटस्टैंडिंग कितना रह गया अभी लिखो, अभी लिखो फिर इसको समझाएंगे। Seven one seven eight minus seven one four one thirty seven लिख लो पहले, फिर मैं कुछ चीजों को कट करूंगा यहां से, बट पहले इतना लिखना जरूरी है।
सांसों को सांसों की जरूरत है जैसे, सांसों की जरूरत है जैसे, एक सनम चाहिए बेखुदी के लिए। टुन टुन टुन। ओके, अभी जो लास्ट वाला ईयर है फिफ्थ ईयर, उसमें जो कंप्यूटेशंस की वो हमारी गलत है। रीजन बीइंग, आपने यहां पर outstanding balance at the end निकाला 37, लेकिन क्या ये आना चाहिए? जी नहीं। यहां पर क्या बचना चाहिए एट द एंड? जीरो बचना चाहिए, शून्य बचना चाहिए, क्योंकि पांच साल खत्म हो गए। तो हमने लास्ट ईयर में क्या करना, आपने जो किया अभी वो गलती किया। हमें लास्ट ईयर में ये जो इंटरेस्ट है इसे कंप्यूट नहीं करना। हमें क्या करना, टोटल इंटरेस्ट अपने को पता है कितना है। हमने यहां पर एक टोटल इंटरेस्ट कंप्यूट किया था जी पांच हजार रुपए, तो इंटरेस्ट वाले कॉलम का टोटल अपने को पता है फाइव थाउजेंड। लास्ट ईयर को you have to find as a balancing figure. आप कहेंगे टोटल इंटरेस्ट पांच हजार का, जिसमें से पहले सोलह सौ पच्चीस, फिर वन डबल थ्री वन, फिर वन जीरो टू थ्री, फिर सिक्स नाइनटी नाइन, तो ये बनता है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी टू रुपी, तीन सौ बाईस रुपए। सर डिफरेंस क्यों आया? सर थ्री फिफ्टी नाइन आया था कंप्यूट करने पर, सर थ्री ट्वेंटी टू बैलेंसिंग फिगर कैसे आ गई? बट राउंडिंग ऑफ के कारण, राउंडिंग ऑफ के कारण अक्सर ऐसा हो जाता है। तो यानी कि ये वाली फिगर भी आपकी गलत है, क्योंकि ये तो should be nil at the end है, हम कह रहे हैं इट शुड बी निल। तो आपका जो सेवेंटी फाइव हंड्रेड का इंस्टॉलमेंट है उसके अंदर तीन सौ बाईस रुपए का इंटरेस्ट है, means this figure should be seven one seven eight, और ये लास्ट में क्या होना चाहिए? निल होना चाहिए। तो लास्ट ईयर में कभी भी, लास्ट ईयर में कभी भी कंप्यूटेशन नहीं करना, बैलेंसिंग फिगर के हिसाब से आपको डालना है, ठीक है ना। इसे कहते हैं फॉरवर्ड टेबल। मैंने यहां पर लिखा था कि अगर क्वेश्चन में इंस्टॉलमेंट में इंटरेस्ट इंक्लूड होगा तो we shall make a forward table. इसको फॉरवर्ड टेबल कहते हैं। फॉरवर्ड टेबल का मतलब नॉर्मल, पहले पहला साल, फिर दूसरा साल, तीसरा, ऐसे ही तो होता है, पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा। फॉरवर्ड मतलब आगे की बात कर रहे हैं। थोड़ी देर में एक और चीज करेंगे, वहां पर क्या बोलते हैं, बैकवर्ड टेबल बनाओ, मतलब fifth year, fourth year, third, second, one, इस प्रकार से चलता है। तो वहां भी कुछ होता होगा यार, इसीलिए करते हैं। अभी पहले यहां तक आराम से पहुंच जाइए, इसको नोट कीजिए और इससे संबंधित फिर हम एक क्वेश्चन भी करेंगे।
ठीक, चलिए I assume it's done, I hope it's done. हम आगे क्लास पजल में फाइनली क्लास पजल से एक क्वेश्चन करते हुए क्वेश्चन नंबर आ जाएंगे। मेरी कॉन्सेप्ट वाली शीट कहाँ है, मैं सब कुछ नोट करके आया हूं, अगर आप देख सकते हैं। दिख रहा है कुछ? कुछ दिख रहा है? दिखाएं आपको? कुछ दिखना स्टार्ट हुआ? सारे कॉन्सेप्ट लिखे हैं, हर कॉन्सेप्ट में कौन सा क्वेश्चन कराना है, कैसे कराना है आपको, होम पजल का कौन सा, क्लास पजल का कौन सा। तो यही सबसे महत्वपूर्ण चीज है हमारी teaching की, जिसको करना सबसे मुश्किल काम है। अच्छे अच्छे लोगों से ये नहीं हो पाता, बिकॉज इसके लिए पूरी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी आपको होनी चाहिए। तो क्लास पजल का प्रश्न नंबर छह हम आ गए जी। मित्रा दी छतरी ते उड़ गई, आई जी। A limited purchased a machine on hire purchase basis from B limited. पहली बार हमें इस चैप्टर में नाम देखने को मिल रहा है, अदरवाइज तो हमने गोलू भोलू बनाया था अपने एग्जांपल में। तो ए लिमिटेड कौन है, इसने परचेज किया, तुम हो हायर परचेजर, किससे किया परचेज? बी से, तो तुम कौन हो? Hire vendor. On the following terms, cash price दे दिया अस्सी हजार रुपए, कहते डाउन पेमेंट कर दी at the time of signing the agreement, तारीख क्या थी? एक जनवरी दो हजार तेरह, इक्कीस हजार छह सौ बाईस रुपए पे कर दिए इमीडिएटली। बैलेंस के लिए फाइव एनुअल इंस्टॉलमेंट बनाई पंद्रह हजार चार सौ की। The first to commence at the end of twelve months from the date of down payment. Normal case है, आज आपने पे किया तो ईयरली इंस्टॉलमेंट बनती है, तो पहली इंस्टॉलमेंट बारह महीने के बाद यानी कि एक साल के बाद ही जाती है। और क्वेश्चन कहता कि भाई रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है ना that is ten percent per annum. सिर्फ सबसे पहले ये देखो क्या हमारा कॉन्सेप्ट जो चल रहा है कॉन्सेप्ट थ्री वो एप्लीकेबल होगा। कॉन्सेप्ट थ्री एप्लीकेबल होने के लिए दो चीजें जरूरी हैं, cash price given and rate of interest given. तो इस क्वेश्चन में कैश प्राइस भी है और रेट ऑफ इंटरेस्ट भी गिवन है, तो इतना श्योर हो गया कि यही वाला कॉन्सेप्ट लगेगा। हाँ, उसके अंदर केस कौन सा लगेगा, ए वाला, बी वाला या सी वाला, वो बात की बात, लेकिन अगर कैश प्राइस और रेट ऑफ इंटरेस्ट है तो हमें पता है कि ये वाला कॉन्सेप्ट लग रहा है। क्वेश्चन कहता कि भैया calculate the total interest and interest included in each installment. This is written wrong, please इसको करेक्ट कर लेंगे। This is each installment. ठीक, चलिए जी, तो प्रश्न नंबर छह जो है हम करते हैं। आंसर नंबर सिक्स। क्वेश्चन में क्या क्या डाटा गिवन है, एक मिनट जी।
क्वेश्चन में आपको क्या गिवन है? कैश प्राइस कितना रुपए बेटा? अस्सी हजार रुपए। क्वेश्चन में गिवन है कैश प्राइस अस्सी हजार रुपए, down payment twenty one thousand six hundred twenty two rupee, so balance cash price eighty thousand minus two one six double two, fifty eight thousand three hundred seventy eight rupee. ये तो बेसिक है जो हम करते हैं। कैश प्राइस गिवन है अस्सी हजार, डाउन पेमेंट इतनी कर दी, तो बैलेंस कितना रह गया? ये बैलेंस निकालना बेहद आवश्यक है क्योंकि जो इंस्टॉलमेंट्स का टोटल बनेगा वो हम इससे कंपेयर करेंगे। हम कह रहे हैं total of all instalments, total of all instalments. Question ने क्या बोला? पांच एनुअल इंस्टॉलमेंट है, पंद्रह हजार चार सौ की एक है, तो भाई पंद्रह हजार चार सौ गुना पांच किया, पंद्रह पांच पचहत्तर ते चार सौ गुना पांच दो हजार, ये आ गया जी seventy seven thousand. As we can see over here, जो बैलेंस कैश प्राइस है वो है कम, जबकि टोटल ऑफ ऑल इंस्टॉलमेंट बहुत ज्यादा है। मतलब बहुत ज्यादा का मतलब कैश प्राइस से ज्यादा है, इतना ही बहुत है। तो क्योंकि ये अमाउंट कैश प्राइस से ज्यादा है, इसका मतलब इंस्टॉलमेंट के अंदर इंटरेस्ट भी इंक्लूड है। So total interest is equal to, question ने पूछा भी है ना भी पूछा होता तो भी हम इसे निकालेंगे। टोटल इंटरेस्ट सेवेंटी सेवन थाउजेंड रुपी दे रहा हूं मैं इंस्टॉलमेंट्स को मिलाकर, जबकि कैश प्राइस तो सिर्फ इतना ही है बैलेंस सेवेंटी सेवन थाउजेंड माइनस फिफ्टी एट, थ्री सेवेंटी एट, एटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी टू रुपी का आपका टोटल इंटरेस्ट बनेगा। और एडिशनली अगर मैं यहां से आप बच्चों को Hire Purchase प्राइस भी बता दूं, कैश प्राइस प्लस इंटरेस्ट होता है। कैश प्राइस कितना है अस्सी हजार और इंटरेस्ट कितना है बेटा एटीन सिक्स ट्वेंटी टू, तो ninety eight thousand six hundred twenty two rupee का आपका बनेगा टोटल Hire Purchase प्राइस। अस्सी हजार क्या है कैश प्राइस और अठारह हजार छह सौ बाईस क्या है इंटरेस्ट है। लिखिए जी, इतनी चीज लिख लीजिए। इतनी चीज समझ में आ गई कि इंस्टॉलमेंट इंक्लूड्स इंटरेस्ट, ठीक है ना। यहां लिख देते हैं इंस्टॉलमेंट इंक्लूड्स इंटरेस्ट। तो ये कंक्लूजन हो गया। अब हमें क्लियर है कि कौन सा केस लग रहा है इसमें, केस सी लग रहा है जो हम अभी अभी पढ़कर आए हैं। सो स्टेटमेंट बनाएंगे बेटा जिसमें कंप्यूटेशन ऑफ इंटरेस्ट दिखाएंगे। Computation of interest, columns we know. सबसे पहला column year, outstanding balance in the beginning, then interest at the rate. कितना रेट था जी इंटरेस्ट का? 10%। Interest at the rate 10%। Installment का अमाउंट हमें गिवन है, principal we need to find out and on that basis outstanding balance at the end निकल आएगा, ठीक है ना। A B C D E and F. तो सी कैसे आ जाएगा? बी इंटू टेन परसेंट, जितना outstanding balance in the beginning है उसके ऊपर इंटरेस्ट लगता है। इंस्टॉलमेंट का अमाउंट हमें गिवन है, प्रिंसिपल कैसे आ जाएगा? इंस्टॉलमेंट में से इंटरेस्ट माइनस करने पर, डी माइनस सी करने पर। और outstanding balance at the end कितना है? जो आपका बिगिनिंग में था बी, उसमें से जितना प्रिंसिपल आपने ड्यूरिंग द ईयर पे कर दिया यानी कि ई, उसे हमने माइनस कर देना, ठीक है ना। Should be easy, should be understandable to all. और अच्छा अच्छा रजिस्टर आई होप सब बच्चे बना रहे हैं। जैसा मैंने शुरुआत के लेक्चर्स में भी कहा था, आपके साथ आपके नोट्स ही रहेंगे लास्ट डे तक। जब आप रिवीजन भी करोगे तो नोट्स सबके अच्छे होने चाहिए। क्लास पजल का रजिस्टर अलग, होम पजल का रजिस्टर अलग, सुंदर सुंदर लिखाई के साथ। आइए जी, पांच इंस्टॉलमेंट से सबसे पहली इंस्टॉलमेंट आ गई, पहला साल आ गया। कितना रुपया बिगिनिंग में आउटस्टैंडिंग है हम जानते हैं, जो ये आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस होता है, बैलेंस कैश प्राइस, ये आपका बिगिनिंग का आउटस्टैंडिंग प्रिंसिपल होता है। 58378, 10% का इंटरेस्ट लगाएंगे, राउंड ऑफ करते चलेंगे, डेसिमल में नहीं जाना, कहीं लिख दो 5837.8, नियरेस्ट रुपी जो है राउंड ऑफ कर दो, पॉइंट के बाद डेसिमल के बाद अगर 5 या 5 से ज्यादा आ रहा है तो 1 ऐड कर दो, अदरवाइज 1 माइनस कर दो। 5838 इंस्टॉलमेंट का अमाउंट क्वेश्चन ने बोला 15,400 है, 15,400 में से 5838 माइनस करते हैं तो 9562 आ गया। और outstanding balance in the beginning था 58378, इसमें से प्रिंसिपल दिया 9562 तो रह गया 48816। जो outstanding balance at the end of first year है वो सेकंड ईयर का बिगिनिंग बनेगा जी 48816।
टेन परसेंट इंटरेस्ट, इंस्टॉलमेंट का अमाउंट सेम है पंद्रह हजार चार सौ हर साल, minus four double eight two, दस हजार पांच सौ अठारह। ईयर के बिगनिंग में बैलेंस कितना था फोर डबल एट वन सिक्स, तो एट द एंड रह गया thirty eight thousand two hundred ninety eight. तीसरे साल की बिगनिंग में thirty eight two ninety eight, ten percent का इंटरेस्ट थ्री एट थ्री जीरो, पंद्रह हजार चार सौ रुपए की इंस्टॉलमेंट है जिसमें से थ्री एट थ्री जीरो को माइनस किया ग्यारह हजार पांच सौ सत्तर। बिगनिंग में बैलेंस था थ्री एट टू नाइन एट, तो एट द एंड रह गया twenty six seven twenty eight, ten percent interest two six seven three, पंद्रह हजार चार सौ की इंस्टॉलमेंट है, तो बैलेंस जो पे किया one two seven two seven, that is for the principal and outstanding at the end becomes fourteen thousand one. Fifth year में आए ओपनिंग बैलेंस फोर्टीन थाउजेंड वन, और लास्ट रखें, लास्ट ईयर में याद रखें कि हम कैलकुलेशन नहीं करेंगे, हम बैलेंस निकालेंगे। टोटल इंटरेस्ट हमें पता है कितना है वन एट सिक्स डबल टू, जो कि शुरुआत में हमने कंप्यूट कर दिया था। अठारह छह सौ बाईस में से सारे इंटरेस्ट टिल डेट माइनस कर दो, five eight three eight, four eight eight two, three eight three zero and two six seven three. ये आ गया जी बैलेंसिंग फिगर वन थ्री डबल नाइन, ठीक है ना। इंस्टॉलमेंट का अमाउंट सेम रहेगा और प्रिंसिपल आ जाएगा सेम टू सेम, और ये एट द एंड बचेगा जी नील। ठीक है, कंप्लीट कर लेंगे जिस प्रश्न को।
चलिए guys, I hope it's done. तो यहाँ पर हमारा ये कॉन्सेप्ट नंबर थ्री खत्म होता है, जिसमें मेन हाईलाइट क्या थी, cash price shall always be given, rate of interest shall be given. ये दो चीज आपको गिवन होगी। अब हम आगे बढ़ते हैं कॉन्सेप्ट नंबर चार पर, देखते हैं कि अब किस तरह की चीजें हमारे सामने आने लगेंगी। तो कॉन्सेप्ट नंबर चार, cash price not given, cash price not given, rate of interest given and amount of installment given. Cash price नहीं दिया, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया, अमाउंट ऑफ इंस्टॉलमेंट दिया है। केस वन से कैसे डिफरेंट होगा? केस वन में, कॉन्सेप्ट थ्री में, पिछले कॉन्सेप्ट में कैश प्राइस गिवन होता था, यहां कैश प्राइस गिवन नहीं है, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया और इंस्टॉलमेंट का अमाउंट दे दिया। क्वेश्चन यहां पर हमसे डिमांड क्या करते हैं, कहता है कैश प्राइस निकाल दो, मतलब लास्ट की वैल्यूज दे दी, इंस्टॉलमेंट्स वगैरह, <coughs> बिगिनिंग की वैल्यू नहीं दी। क्या करना है इस सिचुएशन में, लिखेंगे पहले करना क्या होता है, फिर समझेंगे आराम से। We shall prepare a backward table, we shall prepare a, a backward table in such case to find out interest and cash price. We shall prepare a backward table. Backward table क्या मतलब है, हो क्या रहा है, आइए समझते हैं थोड़ा सा। ये मानकर चलिए कि ये वाले कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा आपको मिलेगा, इतना ज्यादा कि एग्जाम में इसका अलग से भी क्वेश्चन आ सकता है, खाली इतना पोर्शन ही, मतलब पूरा जो क्वेश्चन बनेगा जिसमें लेजर Accounts वगैरह होते हैं वो नहीं, सिर्फ इतना भी आ सकता है। हो क्या रहा है, सिचुएशन समझते हैं। लेट्स से ये है आज, जिसको जीरो ईयर बोलते हैं, ये है ईयर वन टू थ्री एंड फोर।
ठीक है ना, ईयर 1 2 3 4। ऐसा करते हैं कि this is good. Okay, so what are we saying, हो क्या रहा है क्वेश्चन में? आपको कैश प्राइस जो है वो नहीं दिया, डाउन पेमेंट क्वेश्चन हो सकता है आपको बता दे, लेट्स से डाउन पेमेंट क्वेश्चन ने बता दी, कैश प्राइस नहीं दिया। हर साल जो जो इंस्टॉलमेंट जाएगी वो भी क्वेश्चन ने बताई। Amount of instalment is given. जो मेन हाईलाइट है वो ये है कि कैश प्राइस हमारे पास नहीं है। क्वेश्चन हमसे पूछेगा कि कैश प्राइस तक पहुंचो। हम ये जानते हैं कि हम फॉरवर्ड टेबल अब तक बनाते हैं, जितने भी क्वेश्चन किए, जितने भी क्वेश्चन के समय फॉरवर्ड टेबल बनाते थे, क्योंकि outstanding balance in the beginning पता होता तो तुम धाड़ से शुरू हो जाते थे कि यार इसके ऊपर इतना इंटरेस्ट लगा, इंस्टॉलमेंट के अंदर इंटरेस्ट माइनस को प्रिंसिपल आ गया, and on so on and so on. तो इजीली हम करते रहते थे। लेकिन अब फॉरवर्ड टेबल लगाना पॉसिबल ही नहीं, क्योंकि हमारे पास कैश प्राइस ही नहीं है। हमारे पास कुछ है तो सिर्फ इंस्टॉलमेंट्स हैं कि पहली इंस्टॉलमेंट इतनी, सेकंड इतनी, थर्ड इतनी, फोर्थ इतनी, और रेट ऑफ इंटरेस्ट है, और हमारे पास कुछ भी नहीं है। सवाल उठता है कि हम स्टार्ट कैसे करेंगे, हम स्टार्ट कैसे करें। ये जो चीज लिखी है इसको समझते हैं। ये जो लिखा है मैंने 1 ईयर, यहां पर इसका 1 का मतलब क्या है, ये फर्स्ट ईयर का क्या है बेटा, एंड है, ये फर्स्ट ईयर का एंड है, ये सेकंड ईयर का एंड है, ये थर्ड ईयर का एंड है, और ये फोर्थ ईयर का एंड है। यानी कि जो ये वाला पॉइंट है स्टार्टिंग वाला, ये क्या है, ये फर्स्ट ईयर की बिगनिंग है, ये सेकंड ईयर की बिगनिंग है, ये थर्ड ईयर की बिगनिंग है, ये फोर्थ ईयर की बिगनिंग है। Let us understand, we know this thing कि जैसे जैसे हम इंस्टॉलमेंट पे करते हैं तो हमारा इंटरेस्ट जो है वो कम होता जाता है। सबसे स्टार्टिंग में सबसे ज्यादा इंटरेस्ट होता है। जब मैं कैश प्राइस बैलेंस है यहां पर, जब यहां वाले कैश प्राइस पर इंटरेस्ट लगता है तो वो कितने समय का लगता है, बेसिकली सबसे बड़ी फिगर है तो उस टोटल के ऊपर इंटरेस्ट लगता है। एक तरह से कह दूं, जैसे हमने यहां पर किए, पुराने किसी केस में चलें तो जैसे हम यहां पर ये 8 लाख वाला केस करते थे, क्वेश्चन 1 में आ गए, 8 लाख रुपए के ऊपर हम 20% इंटरेस्ट लगा रहे थे, यानी कि सबसे ज्यादा इंटरेस्ट यहां पर लगता था। रीजन क्या था, सबसे बड़ी वैल्यू मेरी यहीं पर आउटस्टैंडिंग होती थी, तो एक और धीरे धीरे कम होती जाती थी। लास्ट में आकर क्या होता था, ये बिल्कुल कम बच जाती थी। जब हमने लास्ट में देखा इस प्रश्न में, अगर मैं बताना चाहूं दो लाख रुपए का मेरा बिगिनिंग में बैलेंस था, हमने चालीस हजार का इंटरेस्ट लगाया और ये इंस्टॉलमेंट कितने रुपए की बनी, दो लाख चालीस हजार रुपए की। Last instalment, just concentrate on last instalment. यहीं पर करके दिखा दो, फिर रब करते हैं। दो लाख चालीस हजार रुपए की हमारी लास्ट इंस्टॉलमेंट बनी। अगर मैं आपको कह दूं कि मान लो मेरे पास बिगिनिंग का बैलेंस ना होता, बिगिनिंग का बैलेंस ना होता तो क्या मैं निकाल सकता था कि इसके अंदर कितना इंटरेस्ट है? दो लाख रुपए में बीस परसेंट ऐड किया तो ये आया दो लाख चालीस हजार की इंस्टॉल इंस्टॉलमेंट। अगर मैं लास्ट इंस्टॉलमेंट की जो वैल्यू है इसमें rate upon hundred plus rate कर दूं बीस बटे एक सौ बीस, तो मेरे पास वापस से क्या आ सकता है, इंटरेस्ट का अमाउंट। और ये इंस्टॉलमेंट है, ये इंटरेस्ट है, इंस्टॉलमेंट में से इंटरेस्ट को माइनस कर दूं तो मेरे पास ये क्या आ गया जी, टू लाख रुपए का प्रिंसिपल आ सकता है। क्या ये बात समझ में आ रही है? सो, इसीलिए हम यहां पर बैकवर्ड टेबल बनाते हैं क्योंकि स्टार्टिंग से चलना मुमकिन नहीं है। अब आप कहोगे सर नहीं, ऐसे ही हम क्या करते हैं, इस 280 में से निकालने की कोशिश करते हैं। करो कोशिश, नहीं निकल पाएगा कुछ भी, कुछ भी नहीं निकल पाएगा, क्योंकि हम लास्ट से ही स्टार्ट हो सकते हैं। लास्ट वाली इंस्टॉलमेंट है उसके अंदर का इंटरेस्ट हमें पता है, क्योंकि ईयर के बिगिनिंग में सिर्फ इतना ही प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग था, जबकि तीसरे साल का अगर जैसे मैंने कहा आप तीसरे साल की ट्राई करो तो तीसरे साल का नहीं निकल पाएगा, क्योंकि तीसरे साल के बिगिनिंग में जिस वैल्यू पर आपका लगा था इंटरेस्ट वो सिर्फ प्रिंसिपल तीसरे साल की वैल्यू नहीं थी, वो टोटल वैल्यू थी। इसे समझाता हूं, आइए इसे हम आराम से समझेंगे। अभी पहले इसे रब कर दें एक बार, चलते हैं वापस वहीं पर जहां हम थे कॉन्सेप्ट नंबर चार में। सो लेट्स से मैं कहता हूं कि फोर्थ ईयर में आपका जो इंस्टॉलमेंट का अमाउंट है वो है लेट्स से फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपी और रेट ऑफ इंटरेस्ट है बीस परसेंट। ये तो मैं पता है कि चौथे साल के बाद तो कुछ नहीं देना, मेरे एग्जाम्पल में मैंने कहा टोटल चार साल हैं, चौथे साल के बाद तो कुछ नहीं देना, चौथा साल अंतिम साल है, यानी कि जैसे ही मैंने यहां पर फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपी की इंस्टॉलमेंट पे करी तो काम खत्म। <coughs> इसका मतलब है जो इंटरेस्ट इंक्लूडेड है वो इस पचपन हजार के अंदर इंक्लूडेड है, और कितना है कहते बीस परसेंट, लेकिन बीस परसेंट मिलाकर पचपन हजार है। So if I want to find out interest, I can say fifty five thousand into twenty by one twenty, rate upon hundred plus rate कर दूं, या इसको ऐसा करते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट ले लो ten percent, that will be better, easy रखने के लिए।
दस बटे एक सौ दस, तो ये कितना आ गया पांच हजार। अगर आपको ऐसे समझने में मुश्किल है तो नॉर्मल समझा देते हैं। मान लो फोर्थ ईयर में आउटस्टैंडिंग बैलेंस इन बिगनिंग था पचास हजार रुपए, इंटरेस्ट लगाया at the rate of ten percent पांच हजार, क्योंकि लास्ट ईयर है तो जो भी इंटरेस्ट मिलाकर पैसा आया ये क्या है, this is the amount of instalment. इतनी बात तो समझते हैं। पचास हजार का बैलेंस था, दस परसेंट इंटरेस्ट लगाया, पचपन हजार आ गया। अब मैं उल्टा कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि मान लो ये इंस्टॉलमेंट का अमाउंट पता है पचपन हजार रुपए, रेट ऑफ इंटरेस्ट पता है, तो क्या किसी तरह मैं ये पांच हजार निकाल सकता हूं? और हमने यही कहा कि yes we can compute this by reversing the formula. मतलब पहले नॉर्मल क्या था, रेट अपॉन हंड्रेड, लेकिन अगर किसी चीज के अंदर इंटरेस्ट इंक्लूडेड होता है तो वहां पर फॉर्मूला लग जाता है rate upon hundred plus rate. तो मेरे पास ये वाली वैल्यू आ गई कि इसमें इंटरेस्ट है पांच हजार और पचपन हजार के अंदर अगर इंटरेस्ट पांच हजार है, यानी कि जो प्रिंसिपल है दैट इज फिफ्टी थाउजेंड। ये कैसे है, फिफ्टी फाइव थाउजेंड इंस्टॉलमेंट है जिसके अंदर इंटरेस्ट है पांच हजार का इंक्लूड, यानी कि फोर्थ ईयर में जो मैंने दिया वो प्रिंसिपल पचास हजार है। और आई कैन से कि आउटस्टैंडिंग बैलेंस इन द जो बिगिनिंग था वो कितना था, पचास हजार रुपए। समझिएगा, फोर्थ ईयर के बिगिनिंग में मतलब इंस्टॉलमेंट पे करने के पहले जो मेरा अमाउंट था यहां पर दैट वाज फिफ्टी थाउजेंड रुपी। तीसरे साल की इंस्टॉलमेंट पे हो गई, चौथे साल की बिगिनिंग में पचास हजार था। मान लो मैंने तीसरे साल में I paid an instalment of, let's assume, ये चलो सेम ही रखें या चेंज कर लेते हैं, एग्जाम्पल है हम कुछ भी कर सकते हैं। सत्तर हजार रुपए मैंने तीसरे साल के अंत में सत्तर हजार रुपए दिए, यानी कि तीसरे साल में जो इंटरेस्ट लगा, ध्यान से देखेंगे, तीसरे साल में भी इंटरेस्ट लगा होगा, कितनी वैल्यू के ऊपर लगा होगा, यहां दूसरे साल की इंस्टॉलमेंट पे करने के बाद जो वैल्यू आई होगी उसमें इंटरेस्ट जुड़ा होगा, तब जाकर मैंने ये पैसा पे किया। चौथे साल की बिगिनिंग में year number three, year number four, या ऐसे करूं, ठीक है, year number three, year number four, यहां हमने कितने रुपए पे किए, पचपन हजार रुपए पे कर दिए, और इंटरेस्ट कितना था यहां पर पांच हजार, यानी कि इंटरेस्ट से पहले यहां तीसरे साल की इंस्टॉलमेंट के बाद पचास हजार रुपए पेंडिंग रह गया। और ड्यूरिंग द ईयर थ्री, तीसरे साल के अंत में मैंने कितने रुपए की इंस्टॉलमेंट दी, लेट से मैं कह रहा हूं सत्तर हजार रुपए की हमने यहां इंस्टॉलमेंट पे करी। So now I am saying कि यहां जो दूसरा ईयर रहा होगा हमें इस पीरियड के दौरान इंटरेस्ट पे करना पड़ा, We had to pay the interest. अब उस इंटरेस्ट को मैं कैसे निकालूं? तो यार पचास हजार रुपए ये वाले और सत्तर हजार रुपए ये, अगर मैं इनका टोटल करूं एक लाख बीस हजार, तो सेम वे में मैं इसके ऊपर इंटरेस्ट अब निकाल सकता हूं। कैसे? एक क्वेश्चन पूरा फुल फ्लेज लेते हैं, उसके माध्यम से करते हैं तो इजीली और हमें समझ में आ जाएगा। और मेरे पास एक टेक्निक है, मेरे पास एक टेक्निक है जिससे हम और इजीली इसे समझ पाएंगे। सीधा क्वेश्चन पर आए मेरे साथ एक बार। ये तो क्वेश्चन हमारा कौन सा चल रहा है, पांच क्वेश्चन हम अपने लिख चुके हैं। क्वेश्चन नंबर छह पर आएंगे। क्वेश्चन नंबर छह, फिर आपको ये सारी बातें कनेक्ट होने लगेंगे, मैं इस पर वापस आऊंगा। एक बार क्वेश्चन नंबर सिक्स हम खुद से लिखते हैं, आइए। If I take such a question, okay, so I will say down payment 5000, rate of interest 5% per annum, balance amount to be paid in 5 installments of rupee 7500 each. Balance amount to be paid in 5 installment of rupees 7500 each. Okay, ये क्वेश्चन है। क्या कैश प्राइस गिवन है? जी नहीं, कैश प्राइस गिवन नहीं है। रेट ऑफ इंटरेस्ट है? जी है। Cash price not given, rate of interest given और इंस्टॉलमेंट भी दे दी, मतलब हमारा कॉन्सेप्ट नंबर चार अट्रैक्ट हो गया। और मैंने आपको क्या कहा कि इस सिचुएशन में हम टेबल जो बनाते हैं वो बैकवर्ड टेबल दिखते हैं। अभी सिर्फ आपने समझना, नोट करना और समझना, लोड दिमाग पर नहीं लेना, इसके बहुत क्वेश्चन करेंगे, इजीली समझ आ जाएगा। लिखेंगे कंप्यूटेशन ऑफ इंटरेस्ट, सिर्फ इतना हेडिंग लिखते हैं। Year, outstanding balance at the end, before, sorry, after payment of installment, just keep writing, installment का amount, outstanding balance before payment of installment, then interest and outstanding balance in the beginning. या फिर ऐसा करते मैं समझने का भी, नोट करने का भी समय दे दूंगा, सिर्फ अभी समझते हैं। ईयर नंबर है पांच इंस्टॉलमेंट है ईयरली पचहत्तर सौ रुपए की एक। पांचवें साल पर मैं आया, बैकवर्ड टेबल देखेंगे आराम से, स्पेस छोड़ देते हैं कॉलम का, बाद में लिखेंगे फॉर्मूला, रट्टा नहीं मारना, इसलिए मैंने वो ए बी सी डी वगैरह नहीं लिखा, पहले समझेंगे, सिर्फ ध्यान केंद्रित स्क्रीन की ओर। Outstanding balance at the end after payment of instalment, पांचवें साल में इंस्टॉलमेंट की पेमेंट करने के बाद क्या कोई बैलेंस बचा? क्या कोई बैलेंस बचा? जी नहीं। ये हमेशा क्या होगा? जीरो। लास्ट इंस्टॉलमेंट देने के बाद कुछ बचता ही नहीं। इंस्टॉलमेंट कितने की दी? क्वेश्चन ने बताया है सेवेंटी फाइव हंड्रेड की दी। Outstanding balance before the payment of instalment, instalment देने से जस्ट पहले कितना बैलेंस था आपका? इंस्टॉलमेंट देने से पहले कितना रुपया पेंडिंग था? ऑब्वियसली सेवेंटी फाइव हंड्रेड, वही तो मैं देकर आया। मान लो आपकी एक लास्ट किश्त है, आप घर से निकले, बैंक में जाकर खड़े होकर चेक देना है, मान लो आपने चेक के ऊपर लिखा अमाउंट एक लाख रुपए। मैं कहता हूं कि once you have paid, once you paid to the bank, what is the outstanding balance after that? Last instalment थी, कितना है? जीरो, शून्य। तो हमने सेकंड कॉलम क्या लिखा? Outstanding balance at the end after the payment of instalment कितना है? जीरो। नाउ जस्ट उस मोमेंट से पहले, बैंक को पैसा देने से जस्ट पहली मोमेंट, आउटस्टैंडिंग बैलेंस कितना है इंस्टॉलमेंट देने से पहले? एक लाख, उसी को तो क्लियर करने गया हूं, तो वो कितना है हमारे केस में? सेवेंटी फाइव हंड्रेड, क्योंकि लास्ट इंस्टॉलमेंट कितने की? पचहत्तर सौ की। अब जैसे आप बैंक में गए हो, वो इंस्टॉलमेंट लास्ट वाली देने एक लाख की, क्या उसके अंदर इंटरेस्ट जुड़ा है? बिल्कुल जुड़ा है, बिल्कुल इंटरेस्ट है। सिमिलरली इस सेवेंटी फाइव हंड्रेड के अंदर भी इंटरेस्ट जुड़ा है, इंस्टॉलमेंट के अंदर इंटरेस्ट है। अगर नॉर्मल वैल्यू होती प्रिंसिपल तो हम सीधा कह देते let's say five percent, ten percent, whatever the rate is. हमारे पास इस क्वेश्चन में कितना है? Five percent.
अगर नॉर्मल प्रिंसिपल होता, मेरे पास बिगिनिंग वैल्यू होती, मैं कहता यार नब्बे हजार ना भी कैश प्राइस पड़े तो मैं कहता प्लस पांच परसेंट ऐड कर दो। लेकिन अब क्या है, जो सेवेंटी फाइव हंड्रेड है और मेरे केस में जो एक लाख रुपए की इंस्टॉलमेंट है उसी के अंदर इंटरेस्ट इंक्लूड है, तो फॉर्मूला लगता है rate upon hundred plus rate. तो मैं कहूंगा seventy five hundred into five by one zero five, ये आया जी three hundred fifty seven rupee, three hundred fifty seven rupee. सुनते जाइए, लास्ट कॉलम के outstanding balance in the beginning, यानी कि लास्ट ईयर में आपने पचहत्तर सौ रुपए की इंस्टॉलमेंट दी जिसके अंदर थ्री फिफ्टी सेवन का इंटरेस्ट है। अगर इस इंटरेस्ट को निकाल दो तो बाकी क्या रह गया, outstanding cash price, outstanding balance in the beginning ही तो बोलते हैं उसे। अगर ये फोर्थ ईयर की मैं बात करूं, ये फोर्थ ईयर का एंड हो गया, ये देखो यहां समझिए, अभी ये फोर्थ ईयर का एंड था, पचपन हजार रुपए की लास्ट इंस्टॉलमेंट थी, पांच हजार रुपए का इसके अंदर इंटरेस्ट जुड़ा था। तो यार बिगिनिंग में कितनी वैल्यू पेंडिंग थी, आउटस्टैंडिंग कितना था बिगिनिंग में, पचास हजार। तो मैं ये कह रहा हूं जितना पचहत्तर सौ था उस पचहत्तर सौ में से थ्री फिफ्टी सेवन को अगर माइनस कर दिया जाए तो ये है सेवन वन फोर थ्री। ये सेवेंटी फाइव हंड्रेड कौन सा है, ये वाला आउटस्टैंडिंग बैलेंस इंस्टॉलमेंट देने से पहले पड़ा था पचहत्तर सौ रुपए, तीन सौ सतवंजा रुपए का उसके अंदर इंटरेस्ट था, तो बिगिनिंग में कितना बैलेंस था, सेवन वन फोर थ्री। ये कब है, चौथे साल की, सॉरी मेरे एग्जांपल है पांचवें साल की बिगिनिंग। देखिए अभी आराम से देखते जाइए। फिर से कॉलम क्या है, outstanding balance at the end after payment of instalment. चौथे साल के एंड में इंस्टॉलमेंट देने के बाद कितना बैलेंस था, आराम से समझो, कंफ्यूज नहीं होना बिल्कुल भी। मैंने यहां पर आपको इसलिए लिख कर दिया कि ये थर्ड ईयर की बिगिनिंग, ये फोर्थ ईयर की बिगिनिंग, ये थर्ड ईयर का एंड, ये फोर्थ ईयर का एंड, इस प्रकार से बताया। पांचवें साल की बिगिनिंग में सेवन वन फोर थ्री है, पांचवें साल की बिगिनिंग मतलब चौथा साल खत्म हो चुका। अब चौथे साल में फिर से यही बात मैं पूछ रहा हूं कि भैया outstanding balance at the end कितना है after the payment of instalment. जब आपने चौथे साल की इंस्टॉलमेंट पे ही कर दी तो आपका कितना बैलेंस बचेगा? क्लोजिंग ओपनिंग स्टॉक वाला मेथड भाई, ये जो सेवन वन फोर थ्री है यही वैल्यू आपकी एट द एंड बची है। चौथे साल के अंत में सेवन वन फोर थ्री ही बचा है। चौथे साल की इंस्टॉलमेंट है कितनी? हर साल की सेम ही है सेवेंटी फाइव हंड्रेड।
पचहत्तर सौ रुपए की आपकी इंस्टॉलमेंट है, उस इंस्टॉलमेंट को देने से पहले before the payment of instalment, अब इमेजिन करो ये पचहत्तर सौ रुपए देने के लिए आप बैंक में खड़े हो, उस मोमेंट से पहले कितना बैलेंस आउटस्टैंडिंग है। एक तो ये सेवेंटी फाइव हंड्रेड देना ही है, और जो सेवन वन फोर थ्री पड़ा है इस इंस्टॉलमेंट को देने के बाद ये भी आपका पेंडिंग पड़ा है। तो seventy one four three plus seventy five hundred, one four six four three, यानी कि जस्ट इंस्टॉलमेंट देने से पहले आपका ये वाला बैलेंस पेंडिंग पड़ा है। जैसा मैंने आपको यहां पर लिखकर बताया, पचास हजार रुपए तो आपका इंस्टॉलमेंट देने के बाद बचा, और आपने इंस्टॉलमेंट कितने की दी, सत्तर हजार की, यानी कि इस इंस्टॉलमेंट को देने से जस्ट पहले आपका कितना बैलेंस है, एक लाख बीस हजार रुपए का। सिमिलरली यहां पर सेवेंटी फाइव हंड्रेड की इंस्टॉलमेंट देने से ठीक पहले चौथे साल में बिगिनिंग में बिफोर इंस्टॉलमेंट, इंस्टॉलमेंट देने से पहले आपका कितना बैलेंस पड़ा है, वन फोर सिक्स फोर थ्री। यहां इस एग्जांपल में कितना आया था, एक लाख बीस हजार। इसका मतलब है दूसरे साल की बिगिनिंग में यहां कोई वैल्यू रही होगी जिस पर जब हमने इंटरेस्ट को ऐड किया तो ये वैल्यू बनी एक लाख बीस हजार, जिसमें से आप सत्तर हजार पे करके और बैलेंस रह गया आपका पचास हजार। सिमिलरली वन फोर सिक्स फोर थ्री, मैंने क्या कहा, कोई ना कोई वैल्यू रही होगी जिस पर इंटरेस्ट लगा होगा, तो ये वैल्यू आई एक लाख बीस हजार, मतलब एक लाख बीस हजार इज इंक्लूडिंग द इंटरेस्ट, क्योंकि ये ईयर के एंड वाली वैल्यू है। अगर ईयर के बिगिनिंग वाली वैल्यू होती है दैट इज विदाउट इंटरेस्ट, लेकिन अगर किसी ईयर के एंड की वैल्यू है तो obviously that is including the interest. तो मैं फिर से कहूंगा वन फोर सिक्स फोर थ्री इंटू पांच बटे एक सौ पांच, इसके अंदर कितने रुपए का इंटरेस्ट है, सिक्स हंड्रेड नाइनटी सेवन का। सो बैलेंस आपका बचा वन थ्री नाइन फोर सिक्स। अब है यहां पर एक बार नामकरण इनका करना शुरू करता हूं, ए बी सी डी ई और एफ। बहुत आसान है, पहला क्वेश्चन है इसलिए थोड़ा सा लगेगा सोचने में समय। जो सी है ये हमें हमेशा गिवन होगा। डी कैसे आया, डी कैसे आया, D is equal to B plus C. Instalment देने से पहले कितना आउटस्टैंडिंग बैलेंस था, तो हमने कहना है जितना outstanding balance at the end after payment of instalment है प्लस उसमें इंस्टॉलमेंट ऐड कर दो। और ये क्या है, E, this is D into five by one zero five, क्योंकि it is including the interest. और लास्ट कॉलम जो है एफ, ये कैसे है, outstanding balance in the beginning वाला, हमने कहा D minus E, D minus E.
आराम से देखते चलें, और जब ये क्वेश्चन एंड होगा ना तब चेहरे पर मुस्कान होगी, क्योंकि हम यहां से कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं। थर्ड ईयर आया 13946, जो चौथे साल का बिगिनिंग है वो तीसरे साल का एंड है, और तीसरे साल में भी आपने इंस्टॉलमेंट दी 7500 की। इंस्टॉलमेंट देने से ठीक पहले कितने रुपए का बैलेंस था? 21446, यानी कि तीसरे पूरे साल में इंटरेस्ट लगा और अंत में वैल्यू बची 21446, जिसमें से 7500 की इंस्टॉलमेंट दे आए। मतलब ये जो 21446 है it is again including the interest, तो 5/105 किया, 1021 आया, और इसमें से ये इंटरेस्ट माइनस कर दें तो बिगिनिंग में रहा होगा 20,425 रुपए। फोर्थ ईयर में आए, सॉरी सेकेंड ईयर में आए, बैकवर्ड टेबल 20425 की वैल्यू आई, 7500 रुपए की इंस्टॉलमेंट दी, तो इंस्टॉलमेंट से जस्ट पहले हमारा बैलेंस था 27925, जिसके ऊपर 5/105, 1330 एंड 27925 माइनस 1330, 26,595। लास्ट ईयर आ गया जी 26,595, ये 7500 गिवन है, प्लस 7500, 34095 इंटू 5/105, 1623 और 34095 माइनस 1623, 32,472। ये क्या आया? Do you know this thing? जब पहले साल में हम नॉर्मल फॉरवर्ड टेबल बनाते थे ना, outstanding balance in the beginning लिखते थे, ये वो है outstanding balance in the beginning. अभी सुनते रहो, अभी मेन बात अभी अपनी होने वाली है जहां से आप कहेंगे अरे वाह ये ये था क्या। आपका पहले साल का बिगिनिंग, पहले साल के बिगिनिंग का मतलब समझते हो? फर्स्ट ईयर का बिगिनिंग मतलब जो आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस था डाउन पेमेंट करने के बाद जिस पर हम इंटरेस्ट लगाना चालू करते हैं, वो वाली वैल्यू है 32,472। अगर मैं टोटल कैश प्राइस निकालना चाहूं, टोटल कैश प्राइस, ये आपका आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस हो गया। डाउन पेमेंट कितने रुपए की की थी आपने? क्वेश्चन में लिखा था 5,000 रुपए, तो ये कितना आ गया 37,472। या फिर मैं ऐसे कह सकता हूं, प्रॉपरली राउंड ऑफ कर दूं, क्योंकि राउंडिंग ऑफ क्वेश्चन में तो 37,500 रुपए के आसपास हो गया, 37,500 रुपए। मजे की बात क्या है? मजे की बात यह है कि मैंने आपको ये क्वेश्चन वापस यही वाला लिखवाया था। अब होगी काम की बात, अब तक लग रहा था कि यार ये क्या हो रहा है। क्वेश्चन नंबर पांच जो आपने लिखा था जाकर देख लें, सेम क्वेश्चन लिखवाया था मैंने, कैश प्राइस दिया था वहां सैंतीस पांच सौ डाउन पेमेंट, और हमने पांच इंस्टॉलमेंट लिखी थी पचहत्तर सौ की, और उसमें हम कैसे चले थे, फॉरवर्ड मेथड के अकॉर्डिंगली फॉरवर्ड टेबल बनाया था। पहले साल में सोलह सौ पच्चीस का इंटरेस्ट, दूसरे साल में वन डबल थ्री वन का इंटरेस्ट, देख सकते हैं यहां पर ये इंटरेस्ट की फिगर्स आपको दिखेंगी, तीसरा साल, चौथा साल, पांचवां साल एक्सेट्रा। और कितनी वैल्यू से स्टार्ट हुए थे, बत्तीस हजार पांच सौ, और टोटल कैश प्राइस कितना था, सैंतीस हजार पांच सौ। तो मैंने जानबूझकर वही क्वेश्चन आपको लिखवाया लेकिन डिफरेंट अंदाज में कि क्या हम वेरीफाई कर सकते हैं। तो मैंने इसमें कैश प्राइस नहीं दिया और हमने जब कंप्यूटेशन करके निकाला तो हमारा cash price same to same आ गया। आठ रुपए का फर्क है obviously due to rounding off. और अगर आप इंटरेस्ट भी चेक करोगे अपने पहले साल का इतना, दूसरे साल का इतना, तो ये भी अप्रोक्सीमेटली आपके सेम ही आ रहे होंगे। समझ में आ रही है बात? देखिए जीरो वन टू थ्री फोर और फाइव। दिक्कत क्या है, इस इस कॉन्सेप्ट से पहले जितने क्वेश्चंस हम कर रहे थे सब में क्या होता था, आपको कैश प्राइस गिवन होता था, डाउन पेमेंट माइनस के आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस है तो हम स्टार्ट कर देते थे। लेकिन अब दिक्कत ये हुई कि हमें बिगिनिंग वाली वैल्यू नहीं गिवन। हमने पांचवें साल में क्या किया, we paid the last instalment. जब इसमें लास्ट इंस्टॉलमेंट गई और हमें पता थी कितने रुपए की है, सेवेंटी फाइव हंड्रेड की, हमने लास्ट इंस्टॉलमेंट पे करी पचहत्तर सौ रुपए की। प्लीज देखेंगे, जब पचहत्तर सौ रुपए की इंस्टॉलमेंट पे करी, क्या उसके बाद कोई पेंडिंग बैलेंस रहा? जी नहीं रहा, नहीं रहा बिल्कुल भी। तो हमने इसमें से बैक कैलकुलेशन करते हुए इंटरेस्ट निकाला, कितने रुपए आया हमारा, थ्री फिफ्टी सेवन का, जो हमने यहां लिखा। और हमने कहा यानी कि बिना इंटरेस्ट के जो वैल्यू है वो है सेवन वन फोर थ्री। समझ रहे हैं? मतलब इंस्टॉलमेंट बनाने के लिए जब हम कहते हैं ना कि ये आपका आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस है, इसमें इंटरेस्ट ऐड करो तो ये टोटल आएगा, तो आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस इतना था, लेकिन ये चौथे साल की इंस्टॉलमेंट को पे करने के बाद था। चौथे साल की इंस्टॉलमेंट फिर से आपने कितनी पे की यहां पर, सेवेंटी फाइव हंड्रेड रुपी की। मतलब उस इंस्टॉलमेंट को पे करने से पहले आपका बैलेंस कितना था, हमने कहा सेवेंटी फाइव हंड्रेड प्लस सेवन वन फोर थ्री। चौथे साल के एंड पर ये वैल्यू आपकी बन रही थी वन फोर सिक्स फोर थ्री। और ये वैल्यू कैसे बनती है? ऑब्वियसली पूरा साल आपका इंटरेस्ट लगा होगा, लेकिन इंटरेस्ट किस वैल्यू पर लगता है? बिगिनिंग वाली वैल्यू पर। बिगिनिंग तो है नहीं, तो हमने इसमें फिर से क्या किया, बैक कैलकुलेशन करी, वन फोर सिक्स फोर थ्री इंटू पांच बटे एक सौ पांच किया, तब जाकर हमारी ये वाली वैल्यू आई।
697 की इंटरेस्ट की, और हमने कहा ये वाली वैल्यू आपकी 697 का इंटरेस्ट आया, तो बिना इसके यहां पर कितनी वैल्यू बन रही है 13946 की। समझ रहे हैं, पीछे से कनेक्टिविटी स्टार्ट हो गई फिफ्थ ईयर से बैकवर्ड से, क्योंकि जीरो ईयर से तो स्टार्ट कर ही नहीं सकते क्योंकि कैश प्राइस होता ही नहीं। जैसे यहां पर 13946 आया, आपने तीसरे साल में भी इंस्टॉलमेंट पे करी थी 7500 की, उस इंस्टॉलमेंट को पे करने से पहले कितना रुपया था 21446, यानी कि पूरे साल में आपने इंटरेस्ट, पूरे साल में इंटरेस्ट एक्रू हुआ होगा और लास्ट में आकर वैल्यू बची होगी 21446, जिसमें से 7500 पे कर दी और बैलेंस रह गया वो अगले साल में भेज दिया। तो इंटरेस्ट कितना लगा 21446 के ऊपर, ये देखो ये हमने लगाया हुआ 1021, तो ये इंटरेस्ट आया आपका 1021। तो इस तरह से पूरी पिक्चर पीछे से आगे की तरफ जो है चलती है। ये बात मेन अपने को समझनी है, ठीक है ना, क्योंकि यहां पर हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है स्टार्टिंग से चलने की, we can not go in the normal manner as the forward table, हमें बैकवर्ड ही चलना पड़ेगा, जिसमें लास्ट इंस्टॉलमेंट को स्टार्टिंग पॉइंट मानते हुए हमने ट्रीट करना है, और लास्ट इंस्टॉलमेंट से ही ऑब्वियसली स्टार्ट हो सकते हैं, बीच में किसी और से स्टार्ट नहीं हो सकते। एज यू आर सीइंग कि ये जितनी भी वैल्यूज हैं ये सब डिपेंडेंट हैं पिछली वैल्यू के ऊपर। पांचवें साल की वैल्यू है तो चौथे की आई, चौथे की वैल्यू है तो तीसरे की आई, तीसरे की है तो दूसरे की आएगी, दूसरे की है तो पहले की आएगी। तो लास्ट वाले से सारे इंटरकनेक्टेड है, हमें लास्ट से ही चलना होगा, ठीक। इसको नोट करेंगे जी।
चलिए बच्चे, आई होप ये कर लिया है नोट। तो इसकी प्रैक्टिस अब हमें खूब करनी है। जरा क्वेश्चन नंबर एक सेवन नोट करते हैं and let's try doing that question. Question number seven, down payment twenty percent, down payment किया बीस percent, balance in four annual installments of, balance in four annual installments of rupee two lakh eighty thousand comma rupee two lakh sixty thousand, rupee two lakh forty thousand and rupee two lakh twenty thousand. Rate of interest ten percent per annum. Rate of interest ten percent per annum. Cash price given नहीं है तो इंप्लाइड है कि कैश प्राइस जो है हमें निकालना है, ठीक है जी। So let us start computation of interest. Year, outstanding balance at the end after payment of installment, मतलब बिल्कुल एंड में इंस्टॉलमेंट भी देने के बाद कितना पैसा बचता है, जो कि लास्ट में हमेशा क्या होगा, निल होगा। हम कह रहे हैं after the payment of instalment कितना था। अच्छा ये बताओ भाई इंस्टॉलमेंट कितने की थी, अच्छा इतने की इंस्टॉलमेंट थी, तो outstanding balance before payment of instalment आ जाएगा।
Then interest at the rate question में है टेन परसेंट और ये आ गया जी outstanding balance in the beginning. A B C D E and F. फिर से एक बार लॉजिकली समझ लेंगे मेरे साथ। दूसरा कॉलम है outstanding balance at the end after payment of instalment. Let's say आप बैंक में गए, आपने एक लाख रुपए की इंस्टॉलमेंट पे कर दी, तो उसके बाद कितना बैलेंस बचा वो हम यहां पर लिखते हैं। मान लो बैलेंस बचा तीन लाख, आपने एक लाख की इंस्टॉलमेंट पे करी, मान लो उसके बाद भी बैलेंस बच गया तीन लाख। इंस्टॉलमेंट कितने की थी? एक लाख की, तो इंस्टॉलमेंट देने से पहले कितना बैलेंस था भाई? चार लाख। चार लाख बैलेंस था तभी तो एक लाख का देकर तीन लाख बच गया। तो outstanding balance before payment of instalment कैसे निकाल लूंगा? मैं कहूंगा भाई पेमेंट ऑफ इंस्टॉलमेंट के बाद रफ में लिख दूं, इंस्टॉलमेंट देने के बाद बचा तीन लाख, इंस्टॉलमेंट देकर आए एक लाख की, एक लाख देने के बाद भी तीन लाख बच गया, मतलब ऐसा देना कितना था? ऑब्वियसली चार लाख। तो हम कहेंगे तीन प्लस एक कर दो, तो इसलिए मैंने लिखा D is equal to B plus C. अच्छा चार लाख था इंस्टॉलमेंट देने से पहले, इंस्टॉलमेंट देने से जस्ट पहले चार लाख था, मतलब पूरा साल का इंटरेस्ट तो इसमें ऐड हो चुका, इसमें इंटरेस्ट ऐड हो चुका। तो E is equal to D into rate upon hundred plus rate. तो इस चार लाख में जस्ट इमेजिनरी फिगर्स हैं, ये आ गया जी थ्री सिक्स थ्री सिक्स फोर, छत्तीस हजार तीन सौ चौसठ रुपए, मतलब इतने रुपए का इंटरेस्ट था। चार लाख रुपए का अमाउंट बना at the end before payment of instalment, जिसके अंदर थ्री सिक्स थ्री सिक्स फोर का इंटरेस्ट है। मतलब आउटस्टैंडिंग कितना था बिगिनिंग में? बिगिनिंग वर्ड देखिए, बिगिनिंग, बिगिनिंग में आउटस्टैंडिंग का मतलब जिसमें इंटरेस्ट नहीं जुड़ा होता, तो इसमें से इंटरेस्ट को अगर माइनस कर दें तो यार three lakh sixty three thousand six thirty six. तो एफ कैसे आया? It F is equal to D minus E, कि उसमें से इंटरेस्ट निकाल दो तो आउटस्टैंडिंग बैलेंस आ गया इन द बिगिनिंग, ठीक है ना। तो इस तरह से हमें ये करना है। मैंने फिर से एक बार समझाया इमेजिनरी फिगर्स के साथ। अब हम क्वेश्चन के फिगर्स को लेकर जो बच्चे कर लेते हैं, आ जाइए। कितनी इंस्टॉलमेंट है? चार इंस्टॉलमेंट है, तो we shall start with the instalment number four. Outstanding balance at the end after payment of instalment, obviously चौथे साल की इंस्टॉलमेंट के बाद बैलेंस जीरो होगा। इंस्टॉलमेंट कितने की है? लास्ट, लास्ट देखना बच्चे गलती क्या करते हैं, टू एट्टी से स्टार्ट कर देते हैं। लास्ट इंस्टॉलमेंट कितने की है?
दो लाख बीस हजार रुपए की। लास्ट इंस्टॉलमेंट दो लाख बीस हजार के, जिसको देने के बाद कुछ भी नहीं बचा, सारा अकाउंट ही खत्म हो गया क्योंकि लास्ट इंस्टॉलमेंट थी। तो इंस्टॉलमेंट देने से जस्ट पहले कितना था? इतना ही था यार, दो लाख बीस हजार बने थे, दो लाख बीस हजार दे दिए, तो इसलिए तो जीरो हुआ। इसके अंदर इंटरेस्ट कितना है? दो लाख बीस हजार इंटू दस बटे एक सौ दस, इसके अंदर बीस हजार रुपए का इंटरेस्ट है। यानी कि बिगनिंग में वैल्यू कितनी रही होगी? तो बिगनिंग में वैल्यू रही होगी दो लाख बीस हजार माइनस बीस हजार, दो लाख। तो दो लाख की बिगनिंग में थी, तभी तो बीस परसेंट, दस परसेंट के हिसाब से बीस हजार का इंटरेस्ट ऐड हुआ और दो लाख बीस हजार की इंस्टॉलमेंट बनी होगी। शुड बी क्लियर, ठीक है ना। पहले क्वेश्चन में चाहे दिक्कत आई हो, लेकिन अब कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए क्योंकि हम बार बार उसके लॉजिक को समझ रहे हैं। इंस्टॉलमेंट देने के बाद बैलेंस है जीरो, इंस्टॉलमेंट देने से जस्ट पहले था दो लाख बीस हजार, लेकिन ऑब्वियसली पूरे साल का इंटरेस्ट ऐड है उसके अंदर बीस हजार, यानी कि ईयर के बिगिनिंग में कितनी वैल्यू थी? दो लाख। अब आ गए तीसरे ईयर पर पीछे, तो तीसरे साल की इंस्टॉलमेंट देने के बाद भी कितना रुपया बचा हुआ है अभी? दो lakh. Same to same value, जो तीसरे चौथे साल की बिगिनिंग है वो तीसरे साल का क्या है? एंड है। लॉजिकली सोचें, जैसे मैं माइंड में एग्जांपल बनाया ना, माइंड मैपिंग करें, मैंने कहा कि मान लो आप बैंक में गए हैं, आपने पेमेंट कर दी, उसके बाद कितना बचा, तो उस तरह से सोचें। जब तीसरे साल की इंस्टॉलमेंट में कर आया, उसके बाद भी मेरा बैलेंस कितना बचा? दो लाख, जो कि ऑब्वियसली मुझे इंटरेस्ट मिलाकर चौथे साल में पे करना है। तीसरे साल में कितनी इंस्टॉलमेंट दी? यहां से उठाइए दो लाख चालीस हजार, दो लाख चालीस हजार रुपए, यानी कि इंस्टॉलमेंट देने से पहले कितना रुपया पेंडिंग था? चार चालीस। तीसरे साल की इंस्टॉलमेंट देने के मैंने कहा दो चालीस ये पकड़ो, अब इसके बाद तुम्हारा बस दो लाख रह गया। तो इंस्टॉलमेंट देने से पहले कितना था भाई? दो चालीस प्लस दो चार चालीस, और इसके अंदर पूरे साल का इंटरेस्ट जुड़ा होगा, दस बाई एक सौ दस करेंगे तो यह आया चालीस हजार। और यानी कि इस इंटरेस्ट को बाहर निकाल दो तो बिगिनिंग में वैल्यू होगी चार लाख, उसके ऊपर इंटरेस्ट आपने लगाया होगा दस परसेंट चालीस हजार, तब जाकर वो चार चालीस बना, जिसमें से तीसरे साल की किश्त मैंने दे दी दो चालीस और उसके बाद दो लाख बचा। थोड़ा सा एक्टिव रहना होगा इस कॉन्सेप्ट में आप बच्चों को। अब आगे जी ईयर टू पर, बार बार सोचकर नहीं करना है। ये टेबल इसलिए नहीं बनाया कि बार बार सोचना होगा, अगर सोचने लगे तो एग्जाम में पंद्रह से बीस मिनट इस क्वेश्चन पर गंवा बैठोगे, जबकि इस टेबल को दो से तीन मिनट से ज्यादा नहीं लगने चाहिए इजीली, मैक्सिमम है दो से तीन मिनट, उससे ज्यादा बिल्कुल नहीं बनता। तो दूसरे साल में चार लाख एट द एंड आ गया। इंस्टॉलमेंट कितने की है दूसरी? टू लाख सिक्सटी की। सिंपल, अब जो टेबल में फॉर्मूला है उसके हिसाब से करो, B plus C six lakh sixty thousand, ten by hundred ten किया तो सिक्सटी थाउजेंड और ये आ गया सिक्स लाख।
अंतिम ईयर, ये 6 लाख, लास्ट फर्स्ट इंस्टॉलमेंट कितने की, 280 की, टोटल है 8,80,000 इंटू टेन बाई हंड्रेड एंड टेन, एट्टी थाउजेंड, तो ये आया 8 लाख। मतलब जो आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस है वो है 8 लाख। ये क्या होता है जी, it is outstanding cash price दोस्तों, this is outstanding cash price, जो नॉर्मली फॉरवर्ड टेबल में जहां से हम अपना उत्तर स्टार्ट करते हैं वो वाली वैल्यू है। मैंने आपको क्या लिखवाया था स्टार्टिंग में, डाउन पेमेंट 20%। अभी हमारा क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ, कैश प्राइस भी निकालना है। डाउन पेमेंट 20% है, इसका 20% मत कर देना, जो वैल्यू होती है उसका 20%, कैश प्राइस का 20% होता है, उसको माइनस करके आते हैं तो बैलेंस कैश प्राइस है, आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस। तो मैं ये कहता हूं let cash price is equal to X. अगर कैश प्राइस एक्स है, डाउन पेमेंट कितना है, मैंने बोला 20%, down payment is equal to point two zero x, और जो बैलेंस कैश प्राइस बच गया, outstanding cash price is equal to cash price minus down payment. अगर कैश प्राइस एक्स था उसमें से डाउन पेमेंट दे दो तो बैलेंस क्या बचता है, आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस। तो ये वाली फिगर कितनी है अपने पास जो निकाली, 8 lakh is equal to point eight zero x, तो एक्स आ गया बेटा 10 lakh. So cash price is 10 lakh rupee. और इस तरह इस क्वेश्चन का होगा अंत। नोट करिए आराम से, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही महत्वपूर्ण, बेहद important as I said earlier. Backward table, reverse table भी इसको हम कह सकते हैं, ठीक है ना, जहां पर क्वेश्चन आपको कैश प्राइस नहीं देता लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट देता है और अमाउंट ऑफ इंस्टॉलमेंट दिया हो, तो वहां पे हम लास्ट इंस्टॉलमेंट से चलना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि लास्ट इंस्टॉलमेंट में सिर्फ उस लास्ट ईयर का एक ही इंटरेस्ट होता है, जबकि तीसरे साल में जो इंटरेस्ट लगता है वो आउटस्टैंडिंग वैल्यू पर लगता है, जिसमें से कुछ पोर्शन तीसरे में भी जाना है, चौथे में भी जाना है, इसलिए हम लास्ट से स्टार्ट करते हैं क्योंकि उसमें सिर्फ सिंगल इंटरेस्ट होता है, ठीक है ना। तो ये हमारा रहा जी कॉन्सेप्ट नंबर 4 का स्टार्टिंग। अभी स्टार्ट हुआ, इसमें समय लगेगा हमें, we have to do lot of things in this.
ठीक है, आज के लिए हम यहीं पर रुकते हैं, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे तो आगे बढ़ेंगे, इसी कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाएंगे, काफी सारे क्वेश्चन इसके करेंगे। तब तक जो आज किया है इसको कर लेना। स्टार्टिंग के जो लेक्चर्स रहेंगे इस चैप्टर के, those are very very important. नहीं तो जब main journal entry ledger account start होंगे वहां पर जाकर मैं इन चीजों को सिखाऊंगा नहीं, वहां पर हम उसको सीखेंगे। ये वाली बातें दोबारा नहीं होंगी, so have to make sure इसका डेली टू डेली करते रहें। आज के लिए होमवर्क में आपको मैं कुछ भी नहीं दे रहा हूं, एक क्वेश्चन दिया जा सकता है लेकिन कल ही लेंगे, अभी पहले और प्रैक्टिस करते हैं इसकी, ठीक है ना। चलिए बाय बाय।